गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं अनुभव आपका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Techपुर By Exampur पर। कैसे हैं आप सब लोग? सबको गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब, जल्दी से बताइए। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और आप अपनी पढ़ाई को अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। जैसा कि हम लोग अपना कास्टिंग पढ़ रहे थे, कास्टिंग में हम लोगों ने कल तक, कल जो पढ़ा था गेटिंग रेशियो, अपना लास्ट टॉपिक कंप्लीट किया था। आज जो हमें पढ़ना है सॉलिडिफिकेशन टाइम, राइजर, उसके बाद important topic chills, padding, core, chaplets, ये पढ़ना है। और उसके बाद हमें पढ़ना है, उसके बाद हमें अपना क्लासिफिकेशन ऑफ कास्टिंग में जाना है। और आज और आपका कल दो दिन में आपका कास्टिंग ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा प्लान में चेंज है। अब थोड़ा सा प्लान में चेंज ये है कि सर के पास, धर्मवीर सर के पास और हमारे पास बहुत बच्चों के मैसेज आए, बहुत बच्चे ऑफलाइन कमेंट भी करते हैं। जब क्वेश्चन की क्लास लगवाते लगाते हैं तो बच्चे कहते हैं सर आप थ्योरी की क्लास लेके आइए, अब जब थ्योरी पढ़ा रहे हैं तो तुम लोग दिखते नहीं हो। तो बहुत बच्चों ने कहा सर आप क्वेश्चन करवाइए। तो अब जो भी टॉपिक होगा कास्टिंग के बाद वो आपका क्वेश्चन के थ्रू कंप्लीट कराया जाएगा, क्वेश्चन के थ्रू कंप्लीट कराया जाएगा, जिससे आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस भी अच्छी होगी। लास्ट का एक महीना बचा हुआ है आपके एग्जाम में, उसके बीच में दीपावली भी है, दीपावली की में आप भी नहीं पढ़ेंगे और हम लोगों को भी छुट्टी पे जाना होगा घर पे। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे <clears throat> उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग क्वेश्चन के थ्रू एक टॉपिक जैसे मेटल कटिंग पढ़ रहे हैं तो मेटल कटिंग के क्वेश्चन दो या तीन दिन हम लोग करके मेटल कटिंग के जिस जिस तरीके के क्वेश्चन आते हैं उनको सबको कंप्लीट कर लेंगे। जिस जिस तरीके के क्वेश्चन आते हैं मेटल कटिंग के उनको सबको कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे ही बात करेंगे, ऐसा ही हम लोग मेटल फॉर्मिंग करेंगे, मेटलॉजी करेंगे, अनकन्वेंशनल मशीनिंग करेंगे। इस तरीके से हम लोग दीपावली से पहले अपना प्रोडक्शन को कंप्लीट करेंगे, दीपावली से पहले अपना प्रोडक्शन को कंप्लीट करेंगे। और दीपावली के बाद आपका नया सब्जेक्ट एक स्टार्ट होगा, नया सब्जेक्ट एक स्टार्ट होगा, जिसके लिए हम लोग इसके लिए हम लोग फिर उसकी क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और फिर आपकी कंटिन्यू डेली लाइव टेस्ट की फॉर्म में आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस कराई जाएगी। तो आज का हम लोग जो टॉपिक सबसे पहले स्टार्ट करेंगे वो टॉपिक हमारा है सॉलिडिफिकेशन टाइम। हमारा क्या टॉपिक है?
Solidification time, solidification time. आपका जो मोल्टन मेटल है, मोल्टन मेटल आप जब डालेंगे कैविटी के अंदर, कैविटी के अंदर जब मोल्टन मेटल को पोर कराएंगे तो वो मोल्टन मेटल ठंडा कितनी देर में होगा, ठंडा कितनी देर में होगा, ये जो है आपका सॉलिडिफिकेशन टाइम, कितने टाइम में ठंडा होगा, ये सॉलिडिफिकेशन टाइम बताता है। सॉलिडिफिकेशन टाइम जो होता है ये हमारा वॉल्यूम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और सरफेस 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 एरिया के इन रेसिप्रोकल होता है, सरफेस एरिया का रेसिप्रोकल होता है। ये आपका टी, ठीक है, ये आपका टी टी, ठीक है। अब क्या बताया, सरफेस एरिया के reciprocal, one upon surface area, ये हमारा सॉलिडिफिकेशन टाइम होता है। जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा उतना हमारा देर में ठंडा होगा, ठीक है। जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा उतना हमारा जो टाइम है वो ज़्यादा कंज्यूम करेगा, ठीक, ये होता है। अब ये तो हमारे पास सिंपल सी चीज़ आ गई। अब एक हमारे पास जानते हैं जैसे कि हमारे हर एक चीज़ में कोई ना कोई साइंटिस्ट आ जाते हैं, तो इसमें भी आए, इसमें भी हमारे पास आए, इसमें भी हमारे पास एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम था चॉर्नोविस, चॉर्नोविस, ठीक है, जिनका नाम था, जिनका नाम था चॉर्नोव्स प्रिंसिपल। इन्होंने एक प्रिंसिपल दिया, इन्होंने क्या बोला, ठीक है, इन्होंने हमसे क्या बोला, इन्होंने हमसे, इन्होंने हमसे बोला हमारा जो सॉलिडिफिकेशन टाइम होता है, सॉलिडिफिकेशन टाइम होता है, सॉलिडिफिकेशन टाइम होता है, सॉलिडिफिकेशन जो टाइम होता है ये, ये हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वॉल्यूम अपॉन सरफेस एरिया के स्क्वायर के। किसके? ये इन्होंने बोला कि हमारा सॉलिडिफिकेशन टाइम होता है volume upon, volume upon surface area के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है हमारा क्या, सॉलिडिफिकेशन टाइम। यहां पर टीएस हमने क्या बोला, टीएस हमने बोला सॉलिडिफिकेशन, सॉलिडिफिकेशन टाइम, ये हमारा सॉलिडिफिकेशन टाइम, ठीक है, ये आपका वॉल्यूम हो गया, ये आपका सरफेस एरिया हो गया, ठीक, ये आपका हो गया यहाँ पे। अब इसको हम लोग आगे फर्दर सॉल्व करते हैं, इसे को फर्दर सॉल्व करेंगे तो इसमें हम लोगों, इसमें इन्होंने क्या कहा कि जब हम इसको बराबर करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, जब हमने सपोज इसको बराबर किया, जब हमने इसको इस सॉलिडिफिकेशन टाइम को बराबर किया, बराबर लगाएंगे तो सॉलिड ये यहाँ पे एक कांस्टेंट आ जाएगा K upon V upon S A square. ये जो हमारा है के जो हमारा है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये हम क्या, ये हमें मिला जब हमने अपना साइन हटाया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का, तो यहां पर हमें के जो मिलता है, के को बोलते हैं solidification, solidification, solidification factor, solidification factor. अब हमारे पास क्या मिल गया, सॉलिडिफिकेशन टाइम जो है हमारा solidification factor into volume by surface area का होल ऑफ स्क्वायर होता है, होल ऑफ स्क्वायर होता है। अब बात करते हैं इसकी सॉलिडिफिकेशन फैक्टर की। सॉलिडिफिकेशन जो हमारा फैक्टर होगा ये किन चीजों पर डिपेंड करेगा, ये किन चीजों पर डिपेंड करेगा। अब बताओ, हमारी मोल्डिंग सैंड भरी हुई है, मोल्डिंग सैंड हमारे पास फिल है, ये हमारी मोल्डिंग सैंड हमारे पास फिल है, ठीक है, मोल्डिंग सैंड हमारे पास फिल है। उसके बाद ये हमारा डिपेंड किस पे करेगा, ये हमारा डिपेंड करेगा सैंड पे, जो हमारी सैंड फिल है इस पे, ठीक है, ठीक है, इस पे डिपेंड करेगा। और जो मेटल हम लोग डालेंगे, जो मेटल हम लोग डालेंगे उस वो कितनी जल्दी ठंडा हो रहा है, ठीक है, कितनी देर में ठंडा हो रहा है, इन सब चीज़ों पर हमारा सॉलिडिफिकेशन फैक्टर डिपेंड करता है। तो हमारे किस किस चीज़ पे डिपेंड करता है, पहली चीज़ हमारे डिपेंड करता है माउल्डिंग सैंड पे, माउल्डिंग सैंड पे डिपेंड करता है, ठीक है। दूसरी किस चीज़ पे डिपेंड करता है, दूसरी किस चीज़ पे डिपेंड करता है, दूसरा हमारा डिपेंड करता है पोरिंग, जो तुम लोग पोरिंग करा रहे हो मोल्टन मेटल की, पोरिंग करा रहे हो मेटल की, pouring molten metal, pouring molten metal properties पे। अगर ये देर में ठंडा हो रहा होगा तो सॉलिडिफिकेशन टाइम हमारा इंक्रीज हो जाएगा। हमारी कोई भी मेटल हमने ऐसा ले लिया कि जो हमारा देर में ठंडा हो रहा है, ठीक है, तो हमारा सॉलिडिफिकेशन टाइम इंक्रीज कर जाएगा। अगर हमने अगर हमने अगर हमने अगर हमने ऐसा कोई मटेरियल ले लिया, ऐसे किसी मटेरियल से हम लोगों ने कास्टिंग की है जो बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है, बहुत जल्दी ठंडा हो जा रहा है, तो हमारा क्या है, सॉलिडिफिकेशन टाइम, सॉलिडिफिकेशन टाइम बढ़ जाएगा, ठीक है।
अब जैसा कि हमने देखा था हमारा क्या होता है, वॉल्यूम बाय सरफेस एरिया का, वॉल्यूम बाय सरफेस एरिया होता है हमारा किसी भी चीज़ का सॉलिडिफिकेशन निकालने के लिए हमारे पास वॉल्यूम बाय सरफेस एरिया होता है, ठीक है। हमने पढ़ा वॉल्यूम बाय सरफेस एरिया, ठीक। ये तो तुम्हारा चॉर्नोवेस प्रिंसिपल हो गया, ये प्रिंसिपल से रिलेटेड बात है। जो हमारा यहाँ से अगर तुम देखोगे, यहाँ से देखोगे तो यहाँ से क्या मिल रहा है तुम्हें, सॉलिडिफिकेशन टाइम क्या मिलेगा, बी बाई सरफेस एरिया मिलेगा, बी बाई सरफेस एरिया तुम्हें मिल रहा है यहाँ से, यहाँ से तुम्हें बी बाई सरफेस एरिया मिल रहा है। तो अब क्या, अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, हमारे पास डिफरेंट शेप होती है कि हम लोग किस किस चीज़, कौन कौन सी शेप के, जो डायरेक्टली हमारे पास कुछ शेप होती हैं, जैसे हमारा क्यूब ले लिया, स्फीयर ले लिया, सिलेंडर ले लिया, इन सब चीज़ों के डायरेक्टली हम लोग ये निकाल लेते हैं, वॉल्यूम बाय सरफेस एरिया निकाल लेते हैं, जिससे हमें अपने सॉलिडिफिकेशन करने में आसानी होगी, जिससे हमें आगे क्वेश्चंस में, कि क्वेश्चंस में हमारे पास एग्जाम्स में टाइम कम होता है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इनको देख लेते हैं। हमारा जैसे क्यूब है, हमारे पास क्यूब है, ठीक है, हमारे पास पहला है क्यूब। अब क्यूब है, ठीक है, ये कुछ इस तरीके का होगा, क्यूब है तो कुछ इस तरीके का होगा, ये कुछ इस तरीके का होगा। इसकी साइड कितनी होगी, ए, इसकी साइड होगी ए, इसकी साइड आपके पास ए है। हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग साइड, साइड जो है ये ए है, साइड ए है तो इसका volume upon, volume upon surface area का, वॉल्यूम अपॉन सरफेस एरिया का स्क्वायर क्या होगा, वॉल्यूम अपॉन सरफेस एरिया का स्क्वायर क्या होगा, वॉल्यूम बाय सरफेस एरिया क्या हो जाता है इसका। जब तुम लोग वॉल्यूम निकालोगे तो क्या करते हैं, ए क्यूब, ठीक है। सरफेस एरिया करोगे तो क्या है, सरफेस एरिया करोगे तो सिक्स ए स्क्वायर। जब यहां से, जब यहां से निकालोगे, जब यहां से निकालोगे तो क्या आ जाएगा, ए बाई सिक्स, मतलब साइड जो हमें दी है उसका सिक्स कर, उसका डिवाइड में सिक्स कर दो तो तुम्हारा रेशियो किसका आ जाएगा, वॉल्यूम बाई सरफेस एरिया का तुम्हारा रेशियो आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। ऐसे ही बात कर लेते हैं, ये तो क्यूब की हो गया, अब बात कर लेते हैं स्फीयर की। स्फीयर, स्फीयर, ठीक है, स्फीयर जिसकी रेडियस जो है, जिसकी रेडियस आर है और डायमीटर डी है, जिसकी रेडियस आर है, रेडियस, रेडियस की बात कर लो, रेडियस जो है तुम्हारी स्मॉल आर है, ठीक। स्फीयर जो हम लोग ले रहे हैं उसकी रेडियस हमने मानी है स्मॉल आर. अब हमें इस केस में वॉल्यूम अपॉन सरफेस एरिया का स्क्वायर निकालना है, तो हमारे पास स्फीयर का वॉल्यूम क्या, क्या फार्मूला होता है, pi by three Pi four upon three pi r cube. ये हमारे पास स्फीयर का फॉर्मूला होता है। अब वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है। अब बात आती है सरफेस एरिया की। सरफेस एरिया का क्या होता है, pi r square, pi r square. यहां से जब इसको कैलकुलेट करेंगे, यहां से जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास फोर पाई आर स्क्वायर से फोर पाई और आर स्क्वायर ये कैंसिल, तो हमारे पास क्या बचेगा, R by three, R by three. अब हमें जो वॉल्यूम अपॉन सरफेस एरिया के रेशियो स्फीयर के केस में मिलेगा radius divide by three, radius divide by three, ठीक है, रेडियस डिवाइड बाई थ्री हमें ये मिलेगा। क्लियर है? ठीक है, ऐसे ही हम लोग वॉल्यूम का और सरफेस एरिया का जो स्क्वायर करते रहते हैं, ऐसे ही हमें, ऐसे ही हमें आगे अपनी फर्दर जो है रेडियस और इस वॉल्यूम अपॉन सरफेस एरिया के डिफरेंट डिफरेंट शेप के लिए मिल जाएंगे। ऐसे सिलेंड्रिकल के लिए निकाल सकते हैं, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, सिलेंडर का सरफेस एरिया क्या होता है, कोई स्लैब दे रखी है, रेक्टेंगुलर स्लैब दे रखी है, रेक्टेंगुलर स्लैब में क्या होगा, क्यू आपकी क्यूबिकल शेप है कोई, क्यूबिकल शेप में आपका क्या होगा, ठीक है, क्यूबाइड शेप है, क्यूबाइड शेप का क्या होगा। ऐसे ही हमारे पास अलग अलग वॉल्यूम बाई सरफेस एरिया के हम लोग रेशियो ले लेते हैं, वॉल्यूम अपॉन सरफेस एरिया के रेशियो हम लोग ले लेते हैं। अब यहाँ पर हम लोग कर लेते हैं एक क्वेश्चन। यहाँ पर हम लोग क्या कर लेते हैं, एक क्वेश्चन। क्वेश्चन मैं आप लोगों के सामने लिख रहा हूं, क्वेश्चन मैं आप लोगों के सामने लिख रहा हूं, ये आपका क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन आपसे क्या बोला है, molten metal drop, molten metal drop, molten metal drop is in spherical, in is is in spherical form, spherical form में है, मोल्टन मेटल हमारा ड्रॉप हो रहा है, ठीक है। क्या दिया हुआ है, four M M, four M M radius दी हुई है। हमारा जो मोल्टन मेटल ड्रॉप हो रहा है उसकी रेडियस हमें दी हुई है फोर एम एम, ठीक है। Will solidify, will solidify in twenty second, twenty second. हमसे क्या बोला है, फोर एम एम रेडियस का एक स्फेरिकल ड्रॉप है जो बीस बीस सेकंड में ठंडा हो जाता है। अब हमसे पूछा है what is the, what is the solidification time, Of same molten metal, of same molten metal, same molten metal है हमारे पास, ठीक है, drops with, drops with double time, double time, ठीक है। आपसे क्या पूछा है, आपसे क्या पूछा है, आपसे यहाँ पे ये पूछा है कि अगर आपका, अगर आपका क्या कहते हैं, इसमें आपसे, इसमें आ, इस क्वेश्चन में आपसे बोला है कि अगर मोल्टन मेटल जो हमारा ड्रॉप हो रहा है वो चार एम एम रेडियस का है और सॉलिडिफाई होता है बीस सेकंड में, सॉलिडिफाई होता है बीस सेकंड में। क्या पूछा है, what is the solidification time, what is the solidification time of same molten metal, same molten metal drops with, drops with, drops with, यहाँ पे ये नहीं होगा, यहाँ पे होगा रेडियस, डबल रेडियस, ठीक है। अगर आपका मोल्टन मेटल डबल रेडियस का हो जा रहा है, मतलब उसकी रेडियस दुगनी हो जा रही है। एक केस तो आपका ये दे दिया, दूसरा केस आपसे बोल दिया कि उसमें अगर आपकी रेडियस जो है, आपकी रेडियस है वो टू टाइम्स हो जा रही है, तो उसमें हमें क्या निकालना है, सॉलिडिफिकेशन टाइम निकालना है उस केस में। और हमें यहाँ पे बस ये चीज़ देखनी है कि हमें यहाँ पे क्या दिया रहा, दिया रहा है स्फेरिकल दे रहा है, स्फेरिकल दे रहा है। स्फेरिकल के केस में अभी हमने क्या देखा था, स्फेरिकल के केस में अभी हमने, अभी हमने जब हमने फॉर्मूले देख रहे थे तो हमने क्या देखा था, स्फेरिकल हमारा क्या होता है, स्फेरिकल में हमारा वॉल्यूम बाई सरफेस एरिया का रेशियो क्या होता है, आर बाई थ्री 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 होता है कि नहीं होता है, ये बताओ जल्दी से, आर बाई थ्री होता है कि नहीं होता है, ठीक है। अब देखो वॉल्यूम बाई सरफेस एरिया का रेशियो तो तुम्हारा ये हो गया, वॉल्यूम बाई सरफेस एरिया का रेशियो तुम्हारा ये हो गया। अब बात करते हैं, अब क्या बात करते हैं, अब हमने क्या देखा था, सबसे पहले क्या देखा था, solidification time upon इसको equals to V by A, V by A, solidification time equals to V by A, ये आपका होता था, ठीक है। ये आपका किसके स्क्वायर, सॉलिडिफिकेशन टाइम जो होता था इसके स्क्वायर के बराबर होता था आपका, इसके स्क्वायर के बराबर होता था, ठीक है। जो आपका प्रिंसिपल के थ्रू सॉल्व होंगे, यहाँ पर के को कांस्टेंट है तो के को हमने नेग्लेक्ट कर दिया, के को हमने क्या किया, नेग्लेक्ट कर दिया। अब बी बाई ए का रेशियो दे रखा है R by three, R by three, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, हमारे पास इसका टाइम क्या दिया रखा था पहले सॉलिडिफिकेशन का, पहले सॉलिडिफिकेशन का टाइम दे रखा था ट्वेंटी सेकेंड, ट्वेंटी सेकेंड। ये चलो अभी नहीं रखते हैं, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। Solidification first R by three, R by three, ये फर्स्ट है तो इसे आर वन कर लो, आर वन बाई थ्री का स्क्वायर, ठीक है। इसी तरीके से हमारे पास अगर हम लोग दूसरा निकालेंगे तो T S two equals to R by two upon three का स्क्वायर, कुछ इस तरीके से आएगा। अब हमसे अब हमसे क्या बोला है, हमसे बोला है सॉलिडिफिकेशन टाइम निकालना है, सॉलिडिफिकेशन टाइम निकालना है दूसरे के केस में। तो ठीक है, यहां से हम लोग क्या कर सकते हैं, यहां से हम लोग क्या कर सकते हैं, T solidification time of first upon solidification time of second, ये कर सकते हैं। इनका रेशियो निकाल लेते हैं, इनका रेशियो निकाल लेते हैं। यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से हमारा थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से हमारा थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से हमारा थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, अरे ये यहाँ से हमारा, यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा यहाँ से क्या बचेगा, R one upon R two, R one upon R two का होल स्क्वायर बचेगा। अब यहाँ पर हम लोग रख लेते हैं वैल्यू। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर रख लेते हैं वैल्यूज, ठीक है। अब हमारे पास वैल्यू क्या दे रखी थी, इसकी दे रखी थी ट्वेंटी सेकेंड, ट्वेंटी सेकेंड ही दे रखी थी ना, टेन सेकेंड दे रखी थी, ट्वेंटी सेकेंड, ठीक है, ट्वेंटी सेकेंड और रेडियस दे रखी थी फोर एम एम, ट्वेंटी सेकेंड और रेडियस हमें दे रखी थी फोर एम एम, फोर एम एम। और बोला था कि अगर हमारी रेडियस जो है, अगर हमारी रेडियस टू टाइम्स हो जाए तो सॉलिडिफिकेशन टाइम पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, टू टाइम्स हो जाए और तो सॉलिडिफिकेशन टाइम पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। इसका हमने स्क्वायर कर दिया, इसका हमने स्क्वायर कर दिया अपॉन टी एस टू। यहां से कैलकुलेट करोगे तो आ जाएगा तुम्हारा सॉलिडिफिकेशन टाइम क्या हो जाएगा, वन बाई टू का स्क्वायर, वन बाई टू का स्क्वायर हो जाएगा। जब टू का स्क्वायर करोगे तो फोर, फोर की मल्टीप्लाई उधर करोगे तो यहां से तुम्हारा आ जाएगा ट्वेंटी इंटू ये फोर तुम्हारा उधर जाएगा, यहां से तुम्हारा आ जाएगा जो तुम्हारा सॉलिडिफिकेशन टाइम टू का होगा एट्टी सेकेंड, तुम्हारा एट्टी सेकेंड लेगा अगर तुमने रेडियस को डबल कर दिया। अगर तुमने रेडियस को डबल कर दिया तो वो सॉलिडिफाई होने में एट्टी सेकेंड तुम्हारे कंज्यूम करेगा। इतना क्लियर है? इतना क्लियर है? जल्दी से बताइए, ठीक है। अब बात करते हैं राइजर की, अब बात करते हैं राइजर की, राइजर की अब बात हम लोग करते हैं राइजर की, ठीक है। राइजर हमारा क्या होता है, राइजर हमारा क्या होता है, राइजर हमने क्या पढ़ा था, राइजर हम लोग कहाँ पे लगाते हैं, सबसे पहले बात यही आती है, सबसे पहले बात आती है कि राइजर हम लोग यूज कहाँ पर करते हैं। हमने देखा था कि मोल्ड कैविटी हमारी कुछ ऐसी होती थी, ठीक है। सपोज इसके आगे हमारा रनर हो गया, स्प्रू हो गया, जो भी प्रोसेस होती थी वो हमने इधर की पूरी डिस्कस कर ली थी, इधर की पूरी हमने प्रोसेसेस अपनी डिस्कस कर ली थी। अब हमारे पास क्या था, ये हमारी मोल्ड कैविटी है, ये हमारी है मोल्ड कैविटी, ये हमारा रनर है, बस इतना समझो। उधर वाला पार्ट हमने स्प्रू पोरिंग मशीन वगैरह सब अपना कंप्लीट कर लिया था। अब हमारा कहाँ पे है, ये हमारा रनर रनर है, रनर के बाद ये हमारा मोल्ड कैविटी है, मोल्ड कैविटी है। अब मोल्ड कैविटी के ऊपर जो लगाते हैं हम लोग, ऊपर लगाते हैं या साइड में लगाते हैं, ये राइजर लगाते हैं, राइजर लगाते हैं। अब क्या सबसे पहली वाली, सबसे पहली क्लास में जाओ जहां पर हमने पढ़े थे अलाउंसेस, सबसे पहला अलाउंस पढ़ा था श्रिंकेज अलाउंसेस, श्रिंकेज अलाउंस पढ़ा था। उसमें हमने क्या देखा था, हमने कुछ देखा था कि हमारा जो एक ग्राफ आता है वो कुछ इस तरीके से आता है, इस तरीके का ग्राफ पढ़े थे। लिक्विड है, ठीक है, यहाँ पे फेस चेंज कर रहा है, सॉलिडिफाई हो रहा है, ठीक है, सॉलिडिफाई हुआ, फिर यहाँ पे क्या किया, सॉलिडिफाई हुआ, यहाँ पर फेस चेंज कर लिया, यहाँ पर तुम्हारा सॉलिड बन गया, सॉलिड बन गया। इस तरीके का कुछ हमने ग्राफ पढ़ा था और उसमें हमने क्या पढ़ा था, जो हमारा लिक्विड श्रिंकेज होता है और सॉलिडिफाई श्रिंकेज होता है, सॉलिडिफिकेशन श्रिंकेज होता है, वो हम लोग, वो हम लोग किससे कंपनसेट कर सकते हैं, वो हम लोग कर सकते हैं राइजर की हेल्प से कंपनसेट कर सकते हैं। अब सपोज इसमें हमारा श्रिंकेज, इस इन दो फेजेस में हमारा श्रिंकेज हो रहा है, इन दो फेजेस में हमारा श्रिंकेज हो रहा है। इसको तुम लोग इस तरीके से भी समझो, देखो ये तुम्हारी कोई एक मोल्ड कैविटी है, ठीक है, इसमें आया मोल्टन मेटल, बॉटम से डाल लो, टॉप से डाल लो, कहीं से भी डाल लो, ठीक है। तो ये तुम्हारा, ये कुछ इस तरीके से तुम्हारा मोल्टन मेटल फिल हो गया, मोल्टन मेटल फिल हो गया। तो इसमें अब हमारे पास क्या होगा, सपोज ये ठंडा होना शुरू हुआ, ठंडा होना शुरू होगा तो कुछ इस तरीके से ठंडा होगा, इस तरीके से ठंडा होगा, इधर से भी सरफेस जब करेगी कुछ इस तरीके से अपना ठंडा होगा, ठीक है, फिर इधर से भी ठंडा होगा, ठीक है, फिर इधर से भी ठंडा होगा। तो एक पोर्शन कोई आएगा, एक कोई पोर्शन बचेगा बीच में जो कूल नहीं हो पाएगा, क्योंकि ठंडा होगा, ठंडा होगा मोल्टन मेटल तो क्या करेगा, वो श्रिंक करेगा, वो श्रिंक करेगा। श्रिंक करने की वजह से हमारा एक जो कहीं पे भी कहीं पे स्पेस हमारा एक वैकेंट रह जाएगा। वैकेंट स्पेस जब हमारा रह जाएगा लिक्विड श्रिंकेज में, लिक्विड श्रिंकेज कर रहे हैं या सॉलिडिफिकेशन श्रिंकेज कर रहे हैं, तो उस केस में हम क्या करते हैं, उस केस में हम राइजर की हेल्प से, राइजर की हेल्प से दोबारा उस वैकेंट स्पेस में मोल्टन मेटल को पोर कराते हैं। क्या करते हैं, मोल्टन मेटल को हमने पोर कराया। जब अब सपोज हमारा राइजर यहाँ पे लगा हुआ है, राइजर हमारा यहाँ पे लगा हुआ है, राइजर से क्या होगा, राइजर से मोल्टन मेटल आएगा, राइजर से मोल्टन मेटल हमारा उस वैकेंट स्पेस तक आएगा, राइजर से हमारा मोल्टन मेटल क्या क्या होगा, उस वैकेंट स्पेस तक हमारा आएगा, ठीक है। ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया यहाँ पर कि राइजर से मोल्टन मेटल, राइजर से मोल्टन मेटल हमारा आएगा। अब आगे बात आती है, आगे हमारी बात आती है कि राइजर का एक काम तो हो गया, राइजर का एक काम क्या हो गया, राइजर का एक काम हो गया, राइजर का एक काम लिख लो, ठीक है। सबसे पहले इसका क्या काम हो गया, to compensate the liquid and solidification, solidification shrinkage, shrinkage, shrinkage. ठीक है, अब बात आती है राइजर। राइजर में हमारा मोल्टन मेटल फिल रहता है। राइजर में हमारा मोल्टन मेटल जो होता है वो फिल रहता है। राइजर में हमारा मोल्टन मेटल फिल रहता है। देखो राइजर में आपका मोल्टन मेटल फिल रहेगा तभी तो आपका आएगा। और राइजर कनेक्ट किससे होता है? राइजर आपका माउल्ड कैविटी से कनेक्ट होता है। रनर, रनर, रनर कहाँ से कनेक्ट होता है? रनर आपका माउल्ड कैविटी से कनेक्ट होता है। अब माउल्ड कैविटी भरी, माउल्ड कैविटी भरी तो राइजर भरेगा, राइजर भरेगा। जब हम लोग बच कॉलेज में कास्टिंग किए थे तो क्या देखे थे, उसमें एक होल सा लगा देते थे, होल सा बना देते थे। जब पोरिंग बेसिन की तरफ से हम लोग मोल्टन मेटल पोर कराते थे, जब हमारा पूरी कास्टिंग हो जाती थी तो उधर से हमारा लिक्विड ऊपर आ जाता था, जिससे हमें पता चल जाता था कि हमारा मोल्टन मेटल जो है पूरा फिल हो चुका है। मोल्टन मेटल जो है हमारा पूरा फिल हो चुका है। ठीक, मोल्टन मेटल आपका पूरा फिल हो चुका है। तो राइजर का एक काम तो हो गया कि कंपनसेट करता है लिक्विड और सॉलिडिफिकेशन श्रिंकेज को। दूसरा हमारा क्या बताता है, दूसरा काम इसका क्या होता है, दूसरा काम होता है, दूसरा इसका इंपॉर्टेंट काम क्या होता है, दूसरा इसका इंपॉर्टेंट काम होता है कि हमें यह बताता है कि हमारी जो हमारा जो भी पर्पस होता है, दूसरा पर्पस ये होता है कि हमारी जो कैविटी है वो मोल्टन मेटल के से फुल है कि नहीं है, हमारी मोल्टन मेटल की जो कैविटी है वो फुल हो गई है कि नहीं हुई है। ठीक है, तो इसे क्या लिख सकते हैं, secondary purpose, secondary purpose of casting, secondary purpose of riser is, is secondary purpose of riser is, secondary purpose क्या है राइजर का, राइजर का सेकेंडरी पर्पस ये है कि to tell us about casting whether it is full or not, full or not। क्या कह रहा है, हमारा कास्टिंग को बताता है कि हमारा कास्टिंग जो है फुल है मोल्टन मेटल के थ्रू या नहीं है। कास्टिंग जो है हमारी मोल्टन मेटल के थ्रू फुल है या नहीं है। ये हमारा किसका काम होता है, ये हमारा काम होता है राइजर का। राइजर के दो काम होते हैं, एक जो लिक्विड श्रिंकेज है और सॉलिडिफिकेशन श्रिंकेज है उसको कंपनसेट करता है। दूसरा क्या करता है, राइजर जो है, राइजर बताता है कि हमारी कास्टिंग फुल है ये मेल्टन मेटल से कि नहीं हुई है। ठीक, क्लियर है इतना भाई? ठीक है, कोई भी डाउट हो तो आप लोग आज कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि, क्योंकि आज जो है टेक्निकल इशू की वजह से आपकी क्लास रिकॉर्डेड आएगी, आपके पास रिकॉर्डेड क्लास आएगी टेक्निकल इशू की वजह से। ठीक है, अब ये हमारा राइजर के बारे में हमने समझ लिया, राइजर के बारे में हमने समझ लिया। ठीक है, अब बात आती है राइजर हमारा सॉलिडिफाई कब होगा, राइजर हमारा सॉलिडिफाई कब होगा। अब हमने मोल्टन मेटल डाला, मोल्टन मेटल डालने से हमारे पास क्या होगा, हमारा मोल्ड कैविटी फुल हुई, मोल्ड कैविटी के बाद हमारे राइजर में मोल्ड कैविटी हमारी फुल होगी, मोल्ड कैविटी के बाद हमारा राइजर फुल हो जाएगा, मोल्ड कैविटी के बाद हमारा राइजर फुल हो जाएगा। और राइजर में अगर हमें, अगर हमें लिक्विड श्रिंकेज को और सॉलिडिफिकेशन श्रिंकेज को कंपनसेट करना है तो हमारा राइजर नीचे आएगा। हम लोग मोल्टन मेटल, जैसे हमारा राइजर में लेवल मोल्टन मेटल का नीचे होगा, डाउन होगा, हम लोग पोरिंग मशीन से और मोल्टन मेटल पोर करा देंगे, पोरिंग मशीन से हम लोग और मोल्टन मेटल पोर करा देंगे। उससे क्या होगा, हमारा जो सॉलिडिफिकेशन होगा राइजर में सबसे एंड में होता है, सबसे एंड में होगा। ठीक है, सबसे एंड में होगा। अब बात आती है कि एक कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक एक होता है, हमारे पास एक टर्म होती है कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक, जिसे हम लोग बोलते हैं कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक। कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक होती है, उसको हम लोग किस चीज से डोनेट करते हैं, ठीक है, उसको हम लोग किस चीज से डोनेट करते हैं। एक हमारे पास होता है कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक, जो हमारा सरफेस एरिया, सरफेस एरिया और अब वॉल्यूम का जो रेशियो होता है, सरफेस एरिया और वॉल्यूम का जो हमें रेशियो मिलता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं, इसको बोलते हैं कूलिंग, कूलिंग, इसको हम लोग बोलते हैं cooling characteristic, cooling characteristic, cooling characteristic, cooling characteristic. ठीक है, ये हम लोग इसको बोलते हैं कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक, ये हम लोग बोलते हैं। ठीक है, अब जो भी हम लोग सॉलिडिफाई करते हैं कोई भी चीज, ठीक है, तो इसकी वैल्यू को मिनिमम करते हैं। ये वैल्यू हमें चाहिए, मिनिमम वैल्यू चाहिए, मिनिमम वैल्यू चाहिए, ये चीज हमें चाहिए, कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक की वैल्यू चाहिए मिनिमम, कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक की वैल्यू हमें क्या चाहिए, मिनिमम चाहिए। ठीक है, मिनिमम, मिनिमम, मिनिमम वैल्यू से हमारे पास क्या होगा, मिनिमम वैल्यू से हमारे पास क्या होगा, मिनिमम वैल्यू से हमारे पास क्या होगा, देखो मिनिमम वैल्यू से हमारे पास कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक में अगर हम लोग मिनिमम वैल्यू देखेंगे तो ये हमारे किस क्रॉस सेक्शन के लिए हमारे पास मिनिमम वैल्यू आएगी, किस क्रॉस सेक्शन के लिए ये वैल्यू हमारे पास मिनिमम होगी। सरफेस एरिया बाय वॉल्यूम की जो वैल्यू आएगी ये किस क्रॉस सेक्शन के लिए मिनिमम आएगी, हमें ये निकालना होता है। ये हमें क्या देता है, राइजर की शेप बताता है, ये हमें बताता है राइजर की शेप। अब जब इसको पूरी कैलकुलेशन करोगे, जो भी तुम्हारे पास क्रॉस सेक्शनल एरिया होते हैं, सरफेस का, सिलेंडर का, रेक्टेंगल का, सरफेस एरिया जितने भी लगाओ, ये जो वैल्यू देगा, ये वैल्यू आपकी, ये वैल्यू जो है, ये वैल्यू आपकी मिनिमम किस केस में आएगी, मिनिमम जो केस में आएगी, मिनिमम आएगी स्फीयर के केस में, स्फीयर के केस में, स्फीयर के केस में आएगी। मिनिमम जो वैल्यू आएगी आपकी स्फीयर के केस में आएगी। स्फीयर के केस में अगर आपकी वैल्यू मिनिमम आ गई तो एक, अच्छा एक चीज़ बता दो, स्फीयर के केस में अगर मिनिमम वैल्यू आएगी, स्फीयर के केस में मिनिमम वैल्यू आई, ठीक है, हम लोग स्फीयर जो है कंसीडर नहीं करते हैं, कंसीडर नहीं करते हैं क्योंकि हमारी एक तो कैलकुलेशन टफ हो जाती है, उसके बाद राइजर का क्या काम होता है, राइजर हमारा कनेक्ट रहता है पूरा लाइन कॉन्टैक्ट के थ्रू, लाइन कॉन्टैक्ट के थ्रू हमारा माउल्ड कैविटी से कनेक्ट रहता है। और अगर स्फीयर की केस की बात कर लेते हैं, स्फीयर की केस की बात कर लेते हैं, स्फीयर हमारा रहेगा, स्फीयर हमारा कुछ राइजर कुछ गोल सा रहेगा, गोल सा रहेगा तो ये क्या करेगा, एक पॉइंट पर तो ही पॉइंट बनाएगा, एक पॉइंट ही ये पॉइंट कांटेक्ट बनाएगा। स्फीयर जो हमारा करेगा ये हमारा पॉइंट कांटेक्ट फॉर्म करेगा, पॉइंट कांटेक्ट फॉर्म करेगा, उससे हमारे पास क्या हो जाएगा, हमारा जो है सॉलिडिफिकेशन करने में हमें प्रॉब्लम होगी, राइजर को हम लोग इसकी कैलकुलेशन हमारी क्या कहते हैं टफ हो जाएगी। तो इसके लिए हम लोग अपने प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल के लिए हम लोग अपने प्रैक्टिकल के लिए राइजर कैसा मान लेते हैं, प्रैक्टिकल केसेस के लिए, प्रैक्टिकल केसेस के लिए प्रैक्टिकल प्रैक्टिकली हम लोग क्या मानते हैं, practically we consider riser as, riser को कैसा मानते हैं, सिलेंड्रिकल शेप का मानते हैं। राइजर को क्या मानते हैं, सिलेंड्रिकल शेप का हम लोग कंसीडर करते हैं। क्यों करते हैं, volume surface area by volume का जो रेशियो होता है हमारे पास, कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक होती है, कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक हमारी जो होती है सरफेस एरिया बाई वॉल्यूम, वो उसका मिनिमम हम लोग देखते हैं, सरफेस एरिया बाई वॉल्यूम का मिनिमम क्रॉस सेक्शन हम लोग देखते हैं, ठीक है। क्या देखते हैं, सरफेस एरिया बाई वॉल्यूम का। दोबारा से देख लो अगर नहीं समझ में आया, सरफेस एरिया बाई वॉल्यूम का मिनिमम हम लोग एरिया देखते हैं, इसका जो रेशियो हमें मैंने मिनिमम किस वैल्यू के लिए हमें ये रेशियो मिलेगा, ये रेशियो हमें किस वैल्यू के लिए।
सरफेस एरिया बाई वॉल्यूम हमारा जो होता है, सरफेस एरिया बाई वॉल्यूम जो हमारे पास होता है, ये हमारे पास एक पहली बात हमें देता क्या है, ये हमें देता है cooling, cooling, cooling characteristic, cooling characteristic, ठीक है, कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक। दूसरी बात, दूसरी चीज, दूसरी चीज़ हमें हमारे पास क्या है, दूसरी चीज़ हमारे पास है, ये एरिया हमें मिनिमम किस कंडीशन में मिलेगा, ये एरिया हमें मिनिमम किस कंडीशन में मिलेगा। एरिया जो हमें मिनिमम मिलेगा, मिनिमम मिलता है, मिनिमम ये रेशियो मिलता है स्फीयर के केस में, स्फीयर के केस में हमें ये रेशियो मिनिमम मिलेगा। बट स्फीयर के केस में ये मिनिमम मिलेगा। स्फीयर हमारा कैसा होता है, पॉइंट कॉन्टैक्ट बनाएगा, पॉइंट कॉन्टैक्ट हमारा स्फीयर फॉर्म करेगा, और ये हम लोग प्रैक्टिकली हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, प्रैक्टिकली हमारे लिए पॉसिबल नहीं है कि हम लोग पॉइंट कॉन्टैक्ट और स्फीयर की कैलकुलेशन हमारी हार्ड हो जाती है, स्फीयर की हमें डायमेंशन, क्रॉस सेक्शनल वगैरह निकालने में प्रॉब्लम होती है। तो इस वजह से हम लोगों ने अपनी प्रैक्टिकल ईजीनेस के लिए एक एजम्पशन लिया कि हमारे पास जो राइजर होता है, जो हमारे पास राइजर होता है वो हमने किस शेप का माना, सिलेंड्रिकल शेप का, सिलेंड्रिकल शेप का कंसीडर कर लिया, सिलेंड्रिकल शेप का हमने राइजर को कंसीडर कर लिया, ठीक है। अब यहां तक राइजर की बात हुई, ये राइजर की शेप की बात हो गई। अब बात आती है राइजर की टाइप की। राइजर हमारे पास कितने टाइप के होते हैं, राइजर हमारे पास कितने टाइप के होते हैं, ठीक है। एक तो हमारा राइजर, ठीक, एक हमारा होता है टॉप राइजर, टॉप राइजर, एक हमारा होता है साइड राइजर, साइड राइजर। अब हमारे पास टॉप राइजर और साइड राइजर क्या होते हैं? अगर हमारा, अगर हमारा डेप्थ कम है, अगर हमारी जो कास्टिंग है, कास्टिंग की डेप्थ कम है और हम लोग कास्टिंग की डेप्थ कम है, अगर हमारी कास्टिंग की डेप्थ जो है वो कम है और हमारा जो राइजर लगा है वो माउल्ड कैविटी के, माउल्ड कैविटी के ऊपर लगा है, माउल्ड कैविटी के ऊपर लगा है और डेप्थ हमारे पास कम है, ठीक है, उस केस में हमारे पास क्या हो जाएगा, उस केस में हमारे पास जो राइजर यूज होगा, जो राइजर हम यूज करेंगे वो क्या होता है, टॉप राइजर होता है। वो क्या होता है, टॉप राइजर हमारे पास होता है। अब, अब बात करते हैं साइड राइजर की। साइड राइजर क्या है, साइड राइजर हमारे पास जहां पर हमारी डेप्थ ज़्यादा होगी, ठीक है, जहां पर हमारी डेप्थ ज़्यादा होगी, ये हमारी माउल्ड कैविटी है, माउल्ड कैविटी है, डेप्थ इसकी ज़्यादा है, तो हमने जो राइजर लगाया, जो राइजर हमने लगाया जो राइजर हमने लगाया, जो राइजर हमने लगाया यहाँ पर, जो राइजर हम लगाएंगे, जो राइजर हम यूज़ करेंगे, वो हमारे पास क्या होगा, डेप्थ ज़्यादा होगी, ठीक है। तो वहाँ पर हम लोग जो राइजर यूज़ करेंगे और जो हमारा साइड में लगेगा, साइड में हमारे पास लगेगा माउल्ड कैविटी के, वो हमारा होगा साइड राइजर। वो हमारा कौन सा राइजर होगा, वो हमारा साइड राइजर होगा, ठीक है। अब बात आती है, अब बात आती है साइड राइजर हमारे पास होगा, ठीक है। अब हमारे पास एक बात आती है कि इसमें जो हमें हमारे पास होती है डेप्थ होती है ज़्यादा, डेप्थ हमारी इसकी मोर होती है। ये चीज़ लिख लो, ये चीज़ पूछता है एग्जाम में, यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि side riser use where depth of casting, depth of casting is more. जहां पर हमारी कास्टिंग की डेप्थ जो हो ज़्यादा हो वहां पर हम लोग साइड राइजर यूज़ करेंगे। क्यों यूज़ करेंगे साइड राइजर? इसका है कि अगर देखो तुम्हारा राइजर टॉप में लगा है, टॉप में लगा है और तुम्हारा अगर जो वैकेंट स्पेस बन गया, श्रिंकेज हुई, वो कहीं यहाँ पे बन गया, यहाँ पर तुम्हारा बन गया, तो इस केस में क्या होगा, इस केस में तुम्हारा जो मोल्टन मेटल ट्रांसफ़र होगा ना, मोल्टन मेटल ट्रांसफ़र होगा राइजर के थ्रू, वो टाइम कंज्यूम करेगा, वो टाइम कंज्यूम करेगा, वो तुम्हारे सॉलिडिफिकेशन टाइम को भी इंक्रीज कर देगा। इस वजह से, इस वजह से हमारे लिए टॉप राइजर जो होते हैं जिसमें डेप्थ ज़्यादा होती है वहाँ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। वहीं पर साइड राइजर की बात करते हैं, साइड राइजर जो होगा, अगर सपोज हमारा डिफेक्ट कहीं पे भी फॉर्म हो गया, कहीं पे भी हमारा वैकेंट स्पेस फॉर्म हो गया, तो side riser as compare to top riser जल्दी वहाँ तक उस स्पेस को फिल कर देंगे, उस स्पेस को फिल कर देंगे, इसीलिए हम लोग इन्हें बोलते हैं साइड राइजर, ठीक है। इसीलिए हमारे पास ये होते हैं साइड राइजर, ठीक है। अब हम लोग इनकी ऑप्टिमम वैल्यूज़ के लिए कैलकुलेशन देखेंगे दोनों राइजर्स की। उसके बाद, उसके बाद हम लोग डिज़ाइनिंग के जो भी फार्मूलाज वगैरह हैं उनको देख लेंगे, क्योंकि डिज़ाइनिंग से आपका क्वेश्चन ना ईएससी में पूछा गया है, ना यूपीपीएससी में पूछा गया है, ना किसी भी स्टेट पीएससी में आपका पूछा गया है। तो चलते हैं अभी हम लोग अपना आगे ऑप्टिमम कंडीशन पे। ये आपका क्लियर हो गया। यहाँ पर हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं अपने साइड राइजर की, ठीक है। साइड राइजर के लिए यहाँ पर हेडिंग डाल दीजिए optimum, optimum condition for side riser. Side riser की ऑप्टिमम कंडीशन क्या होगी, साइड राइजर की ऑप्टिमम कंडीशन क्या होगी, साइड राइजर की ऑप्टिमम कंडीशन क्या होगी। ठीक है, साइड राइजर की ऑप्टिमम कंडीशन की बात करते हैं, साइड राइजर की ऑप्टिमम कंडीशन की बात करते हैं तो सबसे पहले क्या करेंगे, साइड राइजर हम लोग बनाएंगे, एक साइड राइजर बनाएंगे। साइड राइजर हमने बनाया, ये हमने क्या बनाया, साइड राइजर, ये हमने साइड राइजर बनाया, ये हमने बनाया अपना साइड राइजर। राइजर अच्छा नहीं बना, राइजर ऐसे बनेगा, देखो राइजर यहाँ पर जो बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा, ये तुम इस तरीके से बना लो, ये तुमने बनाया साइड राइजर। ठीक है, अब सिर्फ इतने पार्ट को छोड़ देना, सिर्फ राइजर को देखना। राइजर क्या माना था, राइजर हमने किस शेप का माना था, राइजर हमने माना था सिलेंड्रिकल शेप का। राइजर हमने किस शेप का माना था, सिलेंड्रिकल शेप का माना था। अब सिलेंडर का सरफेस एरिया और सिलेंडर का सिलेंडर का वॉल्यूम, सिलेंडर का सरफेस एरिया और सिलेंडर का वॉल्यूम हमारे पास क्या होता है। अब सिलेंडर के वॉल्यूम की बात करोगे तो क्या हो जाता है, pi d square, pi pi by four d square into h, pi by four d square into h. हमारे पास ये क्या हो जाएगा, हमारे पास ये जो मिलेगा हमें, ये हमें मिलेगा वॉल्यूम मिलेगा, ये हमें क्या मिलेगा, वॉल्यूम मिलेगा। ठीक है, अब सरफेस एरिया की बात करते हैं। सिलेंडर हमारा कैसे होता है, सिलेंडर हमारा इस तरीके से होता है, इस तरीके से होता है। इसकी पूरी सरकमफ्रेंस, इसका इसका एरिया पूरी, मतलब ये जो लेंथ के अलोंग एरिया और ये जो ऊपर ये सर्कुलर सर्कुलर प्लेट्स हैं इनका एरिया। तो इनका जब तुम टोटल एरिया निकालोगे, इनका टोटल एरिया निकालोगे तो ये क्या हो जाता है, ये हो जाएगा pi d h pi d h pi d h plus pi d h plus pi d square by two, ठीक है, plus pi d square by two, ठीक है। ये तुम्हारा आ गया सरफेस एरिया। ठीक, अब ये दो चीजें तुम्हारे पास आ गई। यहां से क्या करना है, यहां से तुम्हें h की वैल्यू निकालनी है और इस कंडीशन में सरफेस एरिया के कंडीशन में रखनी है। फिर सरफेस एरिया को हम लोग क्या करेंगे, डिफरेंशिएट करेंगे और हमें ऑप्टिमम वैल्यू हमारी मिलेगी। तो सबसे पहले हम लोग, ये हमारे पास वैल्यूज हैं, हम यहाँ से पहले h की वैल्यू निकाल लेते हैं, फिर हम लोग अपनी प्रोसेस को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ से अगर h की वैल्यू निकालेंगे तो h की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, four B upon pi D square, four B upon pi D square, four B upon pi D square, ये हमारे पास हमारी h की वैल्यू हो जाएगी। अब इस h की वैल्यू को उठा के यहाँ पर रखते हैं, यहाँ पर हम लोग इस h की वैल्यू को उठा कर रखेंगे और क्या करेंगे, फिर इसको हम लोग डिफ्रेंशिएट कर देंगे। तो यहाँ पर वैल्यू रख लेते हैं, क्या हो जाएगी, सरफेस एरिया की वैल्यू अगर रखोगे तो पाई डी, ठीक है, पाई डी, एच की वैल्यू रखोगे तो क्या हो जाएगी, four B upon four B upon pi D square, pi D square, ठीक है, plus pi D square by two, pi D square by two. ये आपकी क्या हो गई, ये आपकी हो गई सरफेस एरिया की, ये ये आपकी बात हो गई सरफेस एरिया की वैल्यू, सरफेस एरिया की, सरफेस एरिया की आपकी ये फॉर्मूला हो गया, ठीक है। अब बात आती है, अब बात आती है, ठीक है, अब यहाँ से आप क्या देख रहे हैं, ये आपका जो है पाई डी, यहाँ से पाई और डी, ये हो जाएगा कैंसिल, ये हो जाएगा आपका कैंसिल, ठीक है। हमारे पास क्या है, फोर, क्या आया, four B upon D plus pi D square by two, ये हमारे पास यहाँ से हमें, यहाँ से हमें ये मिला। तो क्या मिला हमें यहाँ से, यहाँ से हमें क्या मिला, four B D plus pi D square by two, ये हमें मिला हमारा सरफेस एरिया, ये हमारे पास हमें सरफेस एरिया मिला। अब हम ऑप्टिमम वैल्यू को, ऑप्टिमम वैल्यू के लिए इस वैल्यू को डिफरेंशिएट कर दें और बराबर कर दें जीरो के। फॉर ऑप्टिमम कंडीशन हमने सरफेस एरिया को, सरफेस एरिया को हमने डिफरेंशिएट करा, किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, सरफेस एरिया को हम लोग डी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे और किसे किसके बराबर कर देंगे, इसे बराबर कर देंगे जीरो के बराबर कर देंगे। ये हमारी ऑप्टिमम कंडीशन, ऑप्टिमम कंडीशन हो जाएगी, ठीक। अब इस केस में देख लो तुमने क्या किया, तुमने यहां पर सरफेस एरिया को, सरफेस एरिया को सर इस वाले में तुम डिफरेंशिएट करो, डिफरेंशिएट करना शुरू करो तो क्या हो जाएगा, डायरेक्टली डिफरेंशिएट करो, यहाँ से क्या हो जाएगा तुम्हारा, सबसे पहले ये वाली टर्म ले लो, ये ये वाली टर्म ले लो, ये ये टर्म लोगे तो क्या हो जाएगा, इधर आ जाएगा तुम्हारा two pi, two pi D divided by two, Two pi d divided by two. ये तुम्हारे पास आ गया, ये तुम्हारे पास आ गया, ठीक है। अब तुम्हारे पास यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से जब तुम इसका डिफ्रेंशिएट करोगे, जब तुम इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे, इसका इस टर्म का डिफ्रेंशिएशन करोगे, तो इस टर्म का डिफ्रेंशिएशन तुम्हारे पास क्या हो जाएगा, इस टर्म का डिफ्रेंशिएशन तुम्हारे पास यहाँ पर आएगा माइनस, यहाँ पर आएगा minus four b, four b upon d square, four b upon d square तुम्हारा यहाँ से, four b upon d square तुम्हारा यहाँ से आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से तुम्हारा टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से तुम्हारा टू से टू कैंसिल हो जाएगा। अब जो भी ये वैल्यू आई है इसको कर दो जीरो के बराबर, इसको कर दोगे जीरो के बराबर, ठीक है। अब इसको बराबर के उधर ले जाओ, क्या हो जाएगा, pi d, pi d, pi d, pi d equals to, ठीक है, four b, four b by d square, four b by d square, ठीक। अब देखो four b by d square हो गया। अब यहाँ से, यहाँ से वैल्यू निकाल लो v की, यहाँ से वैल्यू किसकी निकालो, v की। V की वैल्यू निकालोगे तो क्या हो जाएगा, pi by four, pi by four d square, d cube, d square है, इधर जाएगा तो डी क्यूब हो जाएगा। ये तुम्हारे पास ऑप्टिमम कंडीशन के लिए वॉल्यूम का वैल्यू आई है, ऑप्टिमम कंडीशन के लिए वॉल्यूम की वैल्यू तुम्हारे पास ये आई है। और तुमने क्या देखा था, तुमने हमारे पास सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, ठीक है, ये क्या होता है, pi by four d square h, pi by four d square h, pi by four d square h. अब इसको जब कंपेयर कराओगे, इन दोनों को कंपेयर कराओगे, इन दो, इन दोनों को, इन दोनों वॉल्यूम्स को कंपेयर कराओगे तो तुम्हें यहाँ से क्या मिलेगा, तो तुम्हें यहाँ से मिल जाएगा जो तुम्हारी हाइट है, हाइट जो होगी सिलेंडर की वो तुम्हारे किसके बराबर होगी, डायमीटर के बराबर होगी, डायमीटर के बराबर होगी। ये तुम्हारा ऑप्टिमम केस है, ये तुम्हारा ऑप्टिमम केस है, ठीक है, ये तुम्हारा ऑप्टिमम केस है। अगर तुम्हारा एच जो है डायमीटर के बराबर है या डायमीटर जो है वो तुम्हारा हाइट के बराबर है, तो इस केस में, इस केस में, इस केस के लिए ए बाई बी का जो रेशियो आएगा, ए बाई बी का जो रेशियो निकालोगे वो क्या हो जाएगा, वो तुम्हारा हो जाएगा सिक्स बाई डी। ये तुम्हारा क्या आ गया, ये तुम्हारा आ गया ए बाई बी का रेशियो, ये तुम्हारा क्या आ गया, ए बाई बी का रेशियो आ गया। और ए बाई बी हमारी क्या होती थी, ए बाई बी हमारी होती थी कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक, कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक। ये तो तुम्हारा हो गया साइड राइजर का केस, देख लो साइड राइजर का केस हो गया। दोबारा देख लो इसमें क्या कर रहा है, क्या करा है। हमें पता है कि जो हमारा राइजर होता है वो हमने क्या माना था अभी, सिलेंड्रिकल शेप का। तो सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता था, ये होता था, यहां से हमने एच की वैल्यू निकाली। सरफेस एरिया ये होता था, एच की वैल्यू उठा के इसमें रख दी और सरफेस एरिया को हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया सरफेस एरिया को हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया ऑप्टिमम कंडीशन के लिए। ऑप्टिमम कंडीशन के लिए हमने डिफ्रेंशिएट किया और इक्वल टू कर दिया जीरो के बराबर कर दिया, ठीक है। वहाँ से हमें एक वॉल्यूम की वैल्यू मिली, वॉल्यूम की वैल्यू मिली, उसे हमने ओरिजिनल सिलेंडर के वॉल्यूम से, उसे हमने ओरिजिनल सिलेंडर के वॉल्यूम से कंपेयर कराया। वहाँ से हमें क्या मिला, हमें मिली हाइट जो है हमारी डेप्थ के बराबर। वहाँ से हमने जब देखा हाइट जब हमारी डेप्थ के बराबर हो जाएगी, उस केस में हमारा ए बाई बी का रेशियो जो कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक है उसका रेशियो हमारा क्या हो जाएगा, six Y D, six Y D हो जाएगा। अब अब बात आती है टॉप राइजर की। ये तो आपका साइड राइजर हो गया, ये तो आपका जो केस था ये साइड राइजर का हो गया, साइड राइजर का केस हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर टॉप राइजर की, टॉप राइजर की, ठीक है। टॉप राइजर आपका ऊपर बना है, ऊपर बना था, ऊपर बनेगा माउल्ड कैविटी के, ठीक है। और क्या होगा, और क्या होगा साइड राइजर में, इस केस में, इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा, हमारे पास जो वॉल्यूम होगा वो भी सेम रहेगा, सरफेस एरिया होगा वो भी सेम रहेगा। तो हम लोग सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं, सबसे पहले हम लोग अपना जो भी है, जो भी चीज़ें हमारे पास हैं उन चीज़ों को लिख लेते हैं, उन चीज़ों को हम लोग सबसे पहले नोट डाउन कर लेते हैं। हमारे पास क्या होगा, ठीक, चलो राइज़र बना लिया तुमने, ठीक, ये सपोज राइज़र है तुम्हारा सिलेंड्रिकल शेप का, ठीक, राइज़र बना लिया तुमने। अब इसमें तुम्हारे पास वॉल्यूम क्या होगा, pi by four D square H, ये हो गया। सरफेस एरिया तुम्हारे पास क्या हो जाएगा, सरफेस एरिया तुम्हारे पास हो जाएगा pi D square by four, pi D square by four plus pi D square by four plus pi D H, pi D square by four plus pi D H plus pi D H. अब बात आएगी सर ये इसमें pi D square by four है, उसमें pi D square by two था। भाई एक चीज़ बताओ, उसमें जो तुम्हारा राइजर था, उसमें जो तुम्हारा राइजर था वो कुछ इस तरीके से था। राइजर में एंट्री कहाँ से हो रही थी, राइजर में एंट्री इसके बॉटम प्लेट पे हो रही थी, बॉटम प्लेट पे हो रही थी। इसमें कहाँ हो रही है राइजर की एंट्री, तुम्हारी ये हो रही है। तो ये प्लेट कहाँ है तुम्हारे पास, ये प्लेट नहीं है, तो एरिया तो एक ही आएगा ना प्लेट का, प्लेट का एरिया एक आएगा, ये तुम्हारा पूरा एरिया हो गया, ठीक है। ये ये अब बात आती है, यहाँ से तुम h की वैल्यू निकाल लो। यहाँ से क्या करो, यहाँ से h की वैल्यू निकालो। h की वैल्यू क्या हो जाएगी, four B upon pi D square, four B upon pi D square आपकी h की वैल्यू हो गई। अब h की वैल्यू को उठा के इसमें रखो और h की वैल्यू को उठा के इस वाली सरफेस एरिया वाली इक्वेशन में रखते हैं, और उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम लोग उसके बाद हम लोग इसको वही ऑप्टिमम कंडीशन के लिए डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। तो हम लोग यहाँ से डायरेक्टली वैल्यू रख लेते हैं, वैल्यू रख लेते हैं। सरफेस एरिया हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, pi D square by four, pi D square by four plus pi D H, pi D into four upon B upon pi D square, ठीक है। यहाँ से जब आएगा, यहाँ से जब करोगे तो यहाँ से तुम्हें मिल जाएगा, यहाँ से ये डी पाई कट गया, पाई पाई से कट गया, ठीक है। जब यहाँ से तुम्हें जो, यहाँ से तुम्हारे पास जो आया है, यहाँ से तुम्हारे पास pi D square, pi D square by four plus plus four B upon D, ठीक है। अब इसको जब इसको ऑप्टिमम कंडीशन के लिए जो ये वैल्यू आई है सरफेस एरिया की, अब इसको सरफेस एरिया की ऑप्टिमम कंडीशन के लिए हम लोग क्या करेंगे, क्या करेंगे इसको, इसको हम लोग करेंगे सरफेस एरिया को डी डायमीटर से डिफरेंशिएट कराएंगे। तो यहां से, यहां से जो तुम्हें वैल्यू मिलेगी, यहां से जो तुम्हें वैल्यू मिलेगी, यहां से जो तुम्हें वैल्यू मिलेगी, यहां से जो तुम, तुम्हारे पास एक वॉल्यूम की वैल्यू आएगी, एक वॉल्यूम की वैल्यू आएगी, एक वॉल्यूम की वैल्यू आएगी, और वॉल्यूम के बाद जब तुम उसे ओरिजिनल वॉल्यूम से कंपेयर कराओगे पिछले केस की तरह, तो यहां से तुम्हें क्या मिलेगा रिलेशन, एच बराबर तुम्हारा डी बाई टू। एच जो होगा वो तुम्हारे डायमीटर का आधा होगा, एच जो होगा वो तुम्हारे डायमीटर का आधा आएगा इस केस में, इस केस में तुम्हारा एच जो है डायमीटर का आधा आएगा, ठीक है। अब लेकिन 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 देखो इधर सुनो, इसमें जब अगर तुम कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक की वैल्यू निकालोगे, इस केस में भी कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक की वैल्यू जब तुम निकालोगे, इस केस में भी जब तुम कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक की वैल्यू निकालोगे, h बराबर डी बाई टू आ रहा है, उसमें h बराबर डी आ रहा था, ठीक है, लेकिन इसमें भी जब कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक की वैल्यू निकालोगे, ए बाई बी का जो रेशियो निकालोगे, ये भी तुम्हारा सिक्स वाई डी ही आएगा, ये भी तुम्हारा सिक्स वाई डी ही आएगा, ठीक है, ये रेशियो भी तुम्हारा सिक्स वाई डी ही आएगा आपका, ठीक है। ये हो गया, ये हो गया आपका, ठीक है। अब बात करते हैं, अब बात करते हैं, या फिर इसको एक टेबल की फॉर्म में, चलो लिखना चाहो तो लिख लो, नहीं तो कोई बात नहीं, देख लो। यहाँ पे तुम्हारा टॉप राइजर, टॉप राइजर, यहाँ पर तुम्हारा साइड राइजर, ठीक। यहाँ पे तुम्हारा, यहाँ पे तुम्हारा क्या आया, यहाँ पे तुम्हारा रिलेशन क्या आया, एच बराबर डी बाई टू आया है, ठीक है। यहाँ पर एच बराबर डी आया साइड रेशियो के लिए। अब इसमें एच बराबर डी बाई टू है, तो हमारी, तो हमारी, हमारी वैल्यू क्या है, ए बाई बी की वैल्यू क्या है, ए बाई बी की वैल्यू हमारे पास है सिक्स वाई डी, और इस केस में भी हमारे पास क्या है, ए बाई बी की वैल्यू, इस इस केस में ए बाई बी की वैल्यू सिक्स वाई डी ही आएगी, ठीक है। जिसको भी प्रॉब्लम हो भाई कमेंट कर देना, कमेंट कर देना, मैं ये डाउट को क्लियर कर दूंगा। अगर इस चीज़ में कोई भी डाउट है, इस चीज़ में कोई भी डाउट है तो क्लियर कर देना, मैं बता दूंगा लाइव क्लास में, ठीक है। अब बात करते हैं राइजर, राइजर डिजाइन पे, राइजर डिजाइन, राइजर डिजाइन पे, ठीक है, राइजर डिजाइन पे, राइजर डिजाइन की बात करते हैं, ठीक है। राइजर डिजाइन की बात हम लोग करते हैं कि अब एक चीज़ बताओ, एक चीज़ बताओ, ठीक है, राइजर का वॉल्यूम कैसे निकालोगे, वॉल्यूम ऑफ राइजर क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ राइजर क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ राइजर क्या होगा, ठीक है। ये जो होगा वॉल्यूम ऑफ राइजर हमारा किसके बराबर होगा, three into percentage of, percentage of shrinkage volume, shrinkage वॉल्यूम, तुम्हारा वॉल्यूम कितना श्रिंक हो रहा है उसकी परसेंटेज को तीन से मल्टीप्लाई कर दो, क्या आ जाएगा, वॉल्यूम ऑफ राइजर आ जाएगा, वॉल्यूम ऑफ राइजर आ जाएगा, ठीक है। अब तुम्हारा सरफेस एरिया, जो कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक जो है ये कोर की है और एक कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक तुम्हारी राइजर की है। किसके केस में चाहोगे, किसके केस में चाहोगे कि ये जो है, ये किसके केस में चाहोगे कि ये जो कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक है ये हमारी ज़्यादा हो या कम हो, ज़्यादा हो और कम हो, ये किस केस में आप लोग चाहेंगे, किस केस में चाहेंगे कि ज़्यादा हो और किस केस में कम हो। तो देखो इसमें कोर की जो होगी वो हमारी कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक ज़्यादा होती है, ठीक है, और बराबर या ज़्यादा होती है, ठीक है, राइजर से, राइजर से बराबर या ज़्यादा होती है। इसका मतलब क्या है, राइजर हमारा देर में ठंडा हो रहा है, कोर हमारी पहले ठंडी हो रही है। हम ये चाहते हैं कि कोर हमारी पहले ठंडी हो, कोर हमारी पहले ठंडी हो, इसलिए हम लोग ये करते हैं, ठीक है। अब ये आ गया। अब इधर, इधर से एक चीज़ और देख लो, इधर से एक चीज़ और देख लो, यहाँ से एक चीज़ और देख लो। एक हमारे पास अब ये चीज़ तुम्हारे पास आ गई, इस चीज़ को अभी दिमाग में रखना है, इस चीज़ को आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। बात आती है मेथड की, जो आपके मेथड हैं। अब अब आपके राइजर डिजाइनिंग के मेथड, राइजर डिजाइनिंग के method, methods of riser design, ठीक है। राइजर डिजाइन के आपके पास मेथड कौन कौन से हैं, ये वाली टाइम को अपने दिमाग में भी रखना कि कोर का ज़्यादा होता है और वॉल्यूम का, राइजर का कम होता है। कूलिंग कैरेक्टरिस्टिक रेशियो जो होता है, क्यों होता है ये भी समझा दिया, ये भी समझा दिया, ठीक है, ये भी आपको समझा दिया। अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब क्या होगा, देखो अब क्या होगा। सबसे पहला मेथड हमारे पास होता है केन्स मेथड, केन्स मेथड, ठीक है, केन्स मेथड। इस केन्स मेथड में हमारे पास क्या होता है, इस केन्स मेथड में हमारे पास सबसे पहले आती है फ्रीजिंग रेशियो की बात, freezing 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 ratio की बात, फ्रीजिंग रेशियो की बात। अब फ्रीजिंग रेशियो जो हमारा होता है ये cooling characteristic, cooling characteristic of core upon cooling characteristic upon riser होता है, cooling characteristic upon core upon cooling characteristic upon riser होता है। देखो क्या बोले हैं, cooling characteristic of core, A by B of core upon cooling characteristic of riser, ये होता है हमारा फ्रीजिंग रेशियो। ये हमारा क्या होता है, फ्रीजिंग रेशियो होता है। अभी हमने क्या देखा था, अभी हमने देखा था कि जब हम जो कोर का ज्यादा होता है राइजर का कम होता है, जब इसे इधर ले जाओगे तो तुम्हें क्या मिलेगा, एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू, ये फ्रीजिंग रेशियो होता है, इसे हम लोग एक्स से डिनोट करते हैं। इसको किससे डिनोट करते हैं, एक्स से। अब यहां से एक्स की वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगी, एक्स की वैल्यू जो तुम्हारे पास आएगी ये लेस देन इक्वल्स टू वन आएगी, ठीक है, freezing ratio less than equals to one आएगी, ग्रेटर देन इक्वल्स टू वन आएगी, ठीक है। अब क्या है, अब क्या है, यहां पर इक्वल्स टू में वैल्यू बहुत कम आती है, हमेशा जो वैल्यू आती है, हमेशा वैल्यू आपकी फ्रीजिंग रेशियो की एक से ज़्यादा आती है, एक से आपकी वैल्यू जो है ज़्यादा आती है, वैल्यू ज़्यादा आती है फ्रीजिंग रेशियो की। तो इन्होंने, इन्होंने एक अपना एक एक्सप्रेशन दिया। इन्होंने क्या दिया, केन, केन भाई साहब जो थे, इन्होंने क्या कहा कि भाई एक एक्सप्रेशन ले जाओ, इससे तुम लोग फ्रीजिंग रेशियो और वॉल्यूम रेशियो की वैल्यू को कैलकुलेट करना। इन्होंने क्या कहा, जो फ्रीजिंग रेशियो होगा ये A upon Y minus V plus C के बराबर होगा। ए, ये इन्होंने बोला कि आपका freezing ratio A B C और वाई पर डिपेंड करेगा। अब बात आती है सर ये ए बी सी और वाई क्या है, तो सुनो देखो ए बी सी क्या है, ए बी और सी। ए बी सी क्या पे है, इन्होंने दिया, इन्होंने अपने बताए कॉन्स्टेंट्स, कॉन्स्टेंट्स बताए, ठीक है। इन्होंने बताया कि ये मेरे कांस्टेंट हैं, इनकी कुछ वैल्यू क्वेश्चन में दी रहेगी, ठीक। वाई क्या होता है, वाई होता है यहाँ पर इन्होंने बताया कि वॉल्यूम रेशियो होता है, वॉल्यूम रेशियो हमारा होता है वाई, ठीक है। अब वॉल्यूम रेशियो किस किस का होता है, ये हमारा होता है volume of riser upon volume of core, volume of riser upon volume of core, ये हमारा, ये हमारा वॉल्यूम रेशियो होता है, ठीक है। अब जो केन भाई साहब थे, इनका मेथड, इनका मेथड किस शेप के लिए कैलकुलेट कर सकता था, कास्टिंग की किस शेप को इजीली से कैलकुलेट कर सकता था। जो केन भाई साहब हैं, ये जो इन्होंने फार्मूला दिया, ये इन्होंने फार्मूला किसके लिए दिया, only for simple casting, simple casting के लिए इन्होंने फार्मूला दिया, सिंपल कास्टिंग के लिए इन्होंने सिर्फ ये फार्मूला दिया। अब देखिए, अब डिजाइनिंग के लिए यहाँ पे क्वेश्चन कैसा आता है। डिजाइनिंग के लिए जब आप ईएससी का मेंस देंगे या फिर गेट का पेपर देंगे तो उसमें जो क्वेश्चन आता है वो आपका फ्रीजिंग रेशियो दिया रहेगा, यहाँ से आपसे वॉल्यूम, वॉल्यूम पूछेगा, वॉल्यूम के थ्रू यहाँ से आपको डायमीटर या हाइट की वैल्यू निकालनी रहती है, जो भी क्वेश्चन में ना गिवन हो ये यहाँ से निकालनी रहती है, इन मेथड से निकालनी रहती है, मेथड का नाम दे देगा, इस मेथड से निकालिए, ये निकालनी पड़ेगी, ठीक है। अब बात आती है, अब बात आती है दूसरे मेथड की। दूसरे मेथड की बात आती है, दूसरा मेथड हमारे पास क्या था, दूसरा मेथड हमारे पास था मॉडुलस मेथड। दूसरा मेथड हमारे पास क्या था, मॉडुलस, मॉडुलस मेथड, ठीक है। ये हमारे पास एक दूसरा मेथड था, ये हमारे पास क्या था, दूसरा मेथड था। ये मेथड भी हमारे पास सिंपल कास्टिंग के लिए दिया, सिंपल कास्टिंग के लिए हमारे पास ये मेथड भी दिया गया, सिंपल कास्टिंग के लिए हमारे पास ये मेथड भी हमें दिया गया। अब इसमें हमारे क्या होता है, इसमें हमारे पास क्या होता है, जो मॉडुलस हमारा होता है ये क्या होता है, ये वॉल्यूम अपॉन सरफेस एरिया का रेशियो होता है, वॉल्यूम अपॉन सरफेस एरिया का रेशियो होता है, यही हमारा मॉडुलस मेथड होता है, यही हमारा मॉडुलस मेथड होता है।
ठीक है, यही हमारा मॉडुलस मेथड होता है। अब ये आपका दो मेथड होगा, इस मेथड में बाकी कुछ नहीं है, ये बस यही याद रखना कि ये कितने के लिए होता है, ठीक है। तीसरा मेथड हो गया। तीसरा मेथड आपका दो टाइप, दो नाम है इसके, इसे बोलते हैं, जिसे बोलते हैं novel research method, novel research method, research method, research method, ठीक है। या एक नाम तो इसका ये हो गया, दूसरा नाम इसका क्या होगा, दूसरा नाम होता है इसका modified Kane method. Modified Kane method क्या होता है, modified, modified Kane's method, Kane's method, ठीक है। ये दिया गया आपको। इसमें क्या बताया गया, इसमें बताया गया कि जितनी लंबाई है और जितनी चौड़ाई है उसको जोड़ो और टोटल हाइट से डिवाइड कर दो, टोटल जोड़ो और उसको हाइट से डिवाइड कर दो। तो इन्होंने एक टर्म दिया, इन्होंने क्या एक टर्म दिया, इन्होंने दिया शेप फैक्टर, शेप फैक्टर नाम का एक टर्म दिया। शेप फैक्टर क्या दिया इन्होंने, शेप फैक्टर जो दिया गया आपका कितनी लेंथ है, ठीक है, कितनी विड्थ है और कितनी टोटल हाइट है, ये आपको शेप फैक्टर की वैल्यू को दिया गया, ये आपकी शेप फैक्टर की वैल्यू को आपको दिया गया। अब इसमें क्या किया गया, total length, maximum length, maximum जो तुम्हारी लेंथ होगी कि, कि उस शेप की मैक्सिमम लेंथ लेनी है, मैक्सिमम विड्थ लेनी है और मैक्सिमम हाइट लेनी है, ये रेशियो आपका शेप फैक्टर दे देगा। ये जो कास्टिंग आपकी यूज होगी ये भी आपकी simple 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 casting के लिए यूज होगी, ये मेथड भी सिंपल कास्टिंग के लिए यूज होगी, ठीक है। और सबसे जो खराब रिजल्ट देता है वो आपका यही वाला रिजल्ट देता है, यही मेथड आपका सबसे खराब रिजल्ट देता है, यही मेथड आपका सबसे खराब रिजल्ट देता है, ठीक है। ये आपके मेथड थे, इन मेथड से के थ्रू ही आपका डिजाइनिंग का क्वेश्चन आता है। डिजाइनिंग में आपको डायमीटर या हाइट निकालनी रहेगी इनके रेशियो को देखते हुए। इस, इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन के थ्रू आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ कोई एक चीज़ पूछ देगा, शेप फैक्टर पूछ देगा या फिर हाइट वगैरह कुछ पूछेगा, लेकिन आपका ये इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इस ये वाला मेथड इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछता है, ठीक है। अब बात आती है इंपॉर्टेंट टॉपिक की, अब बात आती है इंपॉर्टेंट टॉपिक की, अब बात आती है ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की जो ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात आती है जो आपका क्या होगा, जो आपका पेपर में जरूर जरूर दो क्वेश्चन अब जो पढ़ाने जा रहे हैं 15-20 मिनट 25 मिनट जब तक वो टॉपिक जाए, ध्यान से पढ़ना, ध्यान से दिमाग लगाना पढ़ना, क्योंकि जो टॉपिक है ये टॉपिक कम से कम कम से कम कम से कम आपका दो नंबर का, आपका तो दो क्वेश्चन, सॉरी दो नंबर का नहीं बोल सकते क्योंकि छः नंबर का बोल लो, या दो क्वेश्चन इन टॉपिक से जरूर होंगे। टॉपिक्स का क्या नाम है, चिल्स, पैडिंग, चैपलेट्स, ठीक है, कोर, कोर डिज़ाइन, ठीक है। कोर डिज़ाइन पे आपसे एक क्वेश्चन पूछा हुआ है। कोर डिज़ाइन से आपका एक न्यूमेरिकल पूछा था ईएससी 2015 में, ईएससी 2015 में एफएम बेस्ड न्यूमेरिकल था, बॉयंसी फोर्स लगाने वाला, वो भी हम लोग देख लेंगे, उसका फॉर्मूला देख लेंगे। जब क्वेश्चन कब करेंगे उसका क्वेश्चन हम लोग तब करेंगे जब हम लोग कास्टिंग के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे होंगे। क्वेश्चन हम लोग तब करेंगे जब हम लोग कास्टिंग के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे होंगे, तब हम लोग अपना क्वेश्चन वो ले लेंगे, अपना क्वेश्चन वो ले लेंगे, ठीक है। अब तो बात आती है चिल्स और पैडिंग की। चिल्स और पैडिंग डालते हैं हम लोग हेडिंग, चिल्स और पैडिंग। चिल्स एंड पैडिंग, ये क्या होता है सर? पैडिंग ये क्या होता है? सपोज, सपोज कोई, सपोज कोई एक क्रॉस सेक्शनल एरिया है, कोई भी क्रॉस सेक्शनल एरिया ले लो, कोई भी क्रॉस सेक्शनल एरिया। सपोज आपने ये कुछ इस तरीके का आपका क्रॉस सेक्शनल एरिया है, ये क्रॉस सेक्शनल एरिया है। चलो इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं। लो, ये कुछ इस तरीके का क्रॉस सेक्शनल एरिया है, ठीक है, ये कुछ इस तरीके का क्रॉस सेक्शनल एरिया है। अब जो ये सरफेस के कांटेक्ट में है, ये जो चीज़ सरफेस के कांटेक्ट में है, ये जो सरफेस के कांटेक्ट में है, ये जो सरफेस के कांटेक्ट में है, ये यहाँ से पहला कूल करना शुरू करेगी, ये यहाँ से पहले कूल करना शुरू करेगी। ये ये सरफेस के कांटेक्ट में जितनी भी चीज़ें हैं ये सॉलिडिफाई आपकी पहले होना शुरू होंगी। और ये सॉलिडिफाई किस तरीके से होती हैं, ये सॉलिडिफाई किस तरीके से होती हैं, ये आपकी इस तरीके से सॉलिडिफाई होंगी। ये इधर से होगी, ये इधर से होगी जाएगी, ये इधर से होने लगेगी, ये आपकी इधर से होने लगेगी, ठीक है, ये आपकी इधर से होने लगेगी, ये आपकी यहाँ से होने लगेगी, ठीक है, सॉलिडिफाई, ठीक है, ये आपकी यहाँ से होने लगेगी, ठीक, ये आपका फिर यहाँ इधर भी आपकी होने लगेगी। ये सब मोल्टन मेटल इसके अंदर फिल है, ये कैविटी है सपोज आपकी, इसके अंदर सॉलिडिफाई होगी तो कोई भी एक आपका वैकेंट स्पेस बच जाएगा। वैकेंट स्पेस आपका सपोज यहाँ पे आ गया, जब सॉलिडिफाई हो रही है, सॉलिडिफाई होगी तो ये आपका सपोज ये वैकेंट स्पेस आ गया, वैकेंट स्पेस आ गया। वैकेंट स्पेस क्यों आता है? वैकेंट स्पेस आता है जब जो बीच वाली चीज़ होती है, बीच में ही आएगा ज़्यादातर आपका वैकेंट स्पेस, कि जो हमें प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर तरीके से हमारे पास क्या नहीं है, सॉलिडिफिकेशन नहीं हो पा रही है, प्रॉपर तरीके से हमारे पास सॉलिडिफिकेशन नहीं हो पा रही है। अब इस वैकेंट स्पेस है, इसको हम लोग राइजर की हेल्प से फिल करा देंगे। राइजर की हेल्प से हमने इसको फिल भी करा लिया, ठीक है। अब बात आती है कि हम ये वैकेंट स्पेस अपने अकॉर्डिंग जहां चाहे वहां बना सकते हैं, जहां चाहे वहां बना सकते हैं। सपोज आपका वैकेंट स्पेस यहाँ कहीं पे बन गया, बीच में, बीच में बन गया, और आपका जो मोल्टन मेटल है वो सॉलिडिफाई हो गया, मोल्टन मेटल जो है आपका वो सॉलिडिफाई हो गया, तो फिर वो वैकेंट स्पेस जो रहेगा, ठीक है, वो बीच में बना है, अब वहां तक मोल्टन मेटल हमारा पहुंच नहीं सकता, तो वो क्या फॉर्म कर लेगा, तो वो फॉर्म कर लेगा डिफेक्ट। तो डिफेक्ट फॉर्म कर लेगा। डिफेक्ट को, डिफेक्ट से बचने के लिए, डिफेक्ट से बचने के लिए हम लोग डायरेक्शनल, अब ध्यान से सुनना, हम डिफेक्ट से बचने के लिए हम लोग डायरेक्शनल सॉलिडिफिकेशन प्रोवाइड करते हैं, डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं, सॉलिडिफिकेशन को डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं, या आप ये बोल सकते हैं डायरेक्शनल सॉलिडिफिकेशन प्रोवाइड करते हैं, उसे ही क्या बोलते हैं, चिल्स और पैडिंग बोलते हैं, चिल्स और पैडिंग बोलते हैं। अब इसको देखो डायग्राम से समझो ये चीज कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। सपोज तुम्हारे पास, सपोज मान लो तुम्हारे पास ये कोई एक, सपोज ये तुम्हारे पास ये कोई, ये क्रॉस सेक्शन है, ये एक, ये एक क्रॉस सेक्शन, ये एक, ये एक क्रॉस सेक्शन है, ये एक क्रॉस सेक्शन है। अब इसमें हमने क्या पढ़ा था, जिसका सरफेस एरिया कम होगा वो जल्दी सॉलिडिफाई हो जाएगी। इसमें आपका सॉलिडिफाई जो हो जाएगा वो ये वाली चीज़, ये वाली चीज़ आपकी पहले सॉलिडिफाई हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें डिफेक्ट बनेगा कहीं पे, यहाँ बन गया या यहाँ बन गया, ठीक है, यहाँ डिफेक्ट बन जाएगा, वैकेंट स्पेस यहाँ पर बन जाएगा। अब हम क्या चाहते हैं, अब हम चाहते हैं कि जो हमारा स्पेस बने, वैकेंट स्पेस बने, वो जहाँ हम चाहें वहां पर बने। इसके लिए हम लोग चिल्स को यूज करते हैं और पैडिंग को यूज करते हैं। यहां पर तुम्हारा फास्टर रेट से, फास्टर रेट से क्या होगा, कूलिंग होगी, फास्टर रेट से यहां पर कूलिंग होगी। अब हम क्या चाहते हैं, हम फास्टर रेट से कूलिंग यहां पर नहीं करना चाहते हैं। तो देखो अब क्या करना है, ये तुम्हारा बना हुआ है, ठीक। अब हम चाहते हैं कि जैसे हम चाहें वैसे कूल हो, तो हमने क्या लगा दी, तो हमने क्या लगा दी, ये ये हमने ये हमने सपोज लगा दी यहां पर, यहां पर लगा दी, ठीक है। ये हमारी है चिल्स, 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 ठीक है, चिल्स, चिल्स हैं। ये हमें हमारे क्या करती हैं, चिल्स हमारे पास क्या करती हैं, चिल्स जो हमारी करती हैं ये हमारी कूलिंग रेट को, कूलिंग रेट को इंक्रीज कर देती है। चिल्स जो है, चिल्स हमारी क्या करती हैं, increase, increase the cooling rate, increase the cooling rate, cooling rate. ये हमारी कूलिंग रेट को इंक्रीज कर देंगे चिल्स, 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 चिल्स। यहां पर हमारा जल्दी ठंडा हो रहा था, तो यहां पर हमने जो यूज किया, ये यूज किया padding, padding, padding. Padding क्या करता है, act like, act like as jacket, jacket की तरह तुम्हारा, जैकेट की तरह पैडिंग यूज करता है। अब तुम्हारा क्या है, अब तुम्हारा क्या है, तुम जल्दी ठंडे हो जा रहे थे, तुमने जैकेट पहन ली, जैकेट पहन ली तो क्या हुआ, तुम लगेगी तुम्हें ठंड, सपोज तुम्हें ठंड लगेगी, मान लिया तुम्हें ठंड लगेगी, तुम्हारे हाथ भी ठंडे होंगे, तुम्हारे गाल भी ठंडे होंगे, किस वजह से ठंडे होंगे? अब वो होंगे कम रेट से ठंडे, देर में ठंडे होंगे। अगर हम लोग नहीं पहने थे, टी शर्ट पहने थे, तो हमारे हाथ, हाथ जो है, हाथ वगैरह है, ये जल्दी ठंडे हो जा रहे थे। वही हमारा काम होता है पैडिंग का। पैडिंग हमारा क्या करता है, पैडिंग हमारा जो करता है, ये इस तरीके से भी बोल सकते हो, कूलिंग रेट को यूनिफॉर्म कर देता है। जो फास्टर कूलिंग रेट है उसको यूनिफॉर्म कर देता है, उसको यूनिफॉर्म कर देता है। ये हमारा पैडिंग का काम होता है। पैडिंग, ये हमारे क्या पास क्या है, ये हमारे पास है पैडिंग, पैडिंग, पैडिंग है, ठीक है। पैडिंग हमारा क्या काम करता है, जो हमारी, जो हमारे पास क्या होता है, पैडिंग जो हमारे पास होता है, ये जैक, जो हमारे पास क्या होता है, पैडिंग जो होता है, ये जैकेट की तरह काम करता है, ठीक है। यूनिफॉर्म कूलिंग रेट प्रोवाइड करता है, जल्दी ठंडा होने से बचाता है। यहाँ पर, यहाँ पर जब हम लोग चिल्स लगाई, ये हमारी कूलिंग रेट को इंक्रीज कर दिया। कूलिंग रेट को इंक्रीज किस तरीके से किया, अब यहाँ पर जो ठंडा होगा वो थोड़ा स्पीड में होगा, तो हमें जो वैकेंट स्पेस हमारा कहीं मिलेगा ना, यहाँ पर मिलेगा। यूनिफॉर्म कूलिंग है तो जब वो धीरे धीरे ठंडा होगा, धीरे धीरे ठंडा होगा, तो ये श्रिंकेज हमारी कम हो जाएगी, ये श्रिंकेज हमारी, ये श्रिंकेज हमारी कम हो जाएगी, ठीक है। चिल्स हम लोग क्यों यूज करते हैं, increase solid, increase cooling rate, और पैडिंग हम लोग यूज करते हैं एक्ट लाइक एज जैकेट, मतलब यूनिफॉर्म कूलिंग प्रोवाइड करने के लिए। तो इनके लिए एक कॉमन चीज लिख लो, इनके लिए ये स्टेटमेंट बहुत कॉमन है, chills and padding, chills and padding provides, provides directional, directional, directional solidification, solidification, directional solidification हमें प्रोवाइड करते हैं चिल्स और पैडिंग्स। चिल्स और पैडिंग्स हमें क्या करते हैं, डायरेक्शनल सॉलिडिफिकेशन हमें प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। ये तुम्हारा चिल्स और पैडिंग खत्म है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आना है, यहाँ से क्वेश्चन आपका जरूर आएगा एग्जाम में, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब बात आती है, अब बात आती है हमारे पास कोर की। कोर की बात कर लेते हैं, कोर की बात कर लेते हैं। हमारे पास क्या है, कोर, ठीक है, कोर। अब हमारे पास क्या बचा, कोर, कोर डिजाइन और चैपलेट्स, तीन चीज बची हैं। ध्यान से सुनो, देखो कोर क्या होता है। सपोज तुम्हारे कोई एक कास्टिंग प्रोवाइड करनी है जिसके बीच में कुछ होल प्रोवाइड करना है, जिसके बीच में क्या करना है, तुम्हें होल प्रोवाइड करना है, इसके बीच में तुम्हें कुछ होल प्रोवाइड करना है, तुम्हें कुछ इस तरीके की कास्टिंग चाहिए। इसके लिए दो मेथड हो सकते हैं। पहले हम लोग यूनिफॉर्म कास्टिंग करें, उसके बाद हम लोग ड्रिलिंग ऑपरेशन करके इस होल को प्रोवाइड कर लें। नहीं तो दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है, दूसरा तरीका क्या हो सकता है, दूसरा मेथड क्या हो सकता है कि सर कास्टिंग जब हम लोग करें उसके बीच में हम लोग कुछ सिलेंडर रख दें जिससे हमारा ये होल ऑटोमेटिक प्रोवाइड होता रहे, ऑटोमेटिक हमारा ये होल कास्टिंग में ही हमें मिल जाए, कास्टिंग में ही हमें मिल जाए। तो हम लोग क्या करते हैं, देखो ये होल इस तरीके का हमें ऑब्जेक्ट बनाना है, ठीक।
तो अब हम लोग क्या करेंगे, कोर को इस तरीके से समझते हैं कि आपका सपोज ये आपका, ये आपका क्या है, ये आपका है माउल्ड कैविटी, ये आपकी माउल्ड कैविटी है। अब आपको सिलेंड्रिकल होल बनाना है तो आपने सिलेंडर, सिलेंड्रिकल होल आपने अंदर इसमें रख दिया, अंदर रख दिया तो देखो कि इसमें क्या होगा, अंदर तुमने इसमें सिलेंड्रिकल होल, ये इसको सिलेंडर रख दिया इस तरीके का, इस तरीके का ये सिलेंडर सपोज रखा हुआ है, ठीक है। अब जब मोल्टन मेटल पोर कराओगे तो मोल्टन मेटल पोर कराओगे तो इसमें क्या होगा, मोल्टन मेटल ये इधर उधर पोर रहेगा, ठीक है, मोल्टन मेटल पोर रहेगा, ठीक। कास्टिंग हो जाएगी तुम्हें, कास्टिंग हो जाएगी तुम्हें, तुम्हें ओरिजिनल शेप तुम्हारी मिल जाएगी, मिल जाएगी। देखो जब मोल्टन मेटल पोर कराओगे तो इतना आसान तो है नहीं कि तुम्हें कास्टिंग मिल जाएगी, कास्टिंग मिल जाएगी ठीक है, लेकिन ये क्या है, ये तो तुम्हारा एक तरीके से कोर ही हो गया है, ये तो तुम्हारा कोर हो गया कि कोर तुम्हारा, हमने बीच में कोई कोर रख दिया, सिलेंडर रख दिया, कोर रख दिया, हमें अपनी डायरेक्शन कास्टिंग को प्रोवाइड करने के लिए हमने कोई कोर रख दिया, कोर लगा दी, ठीक है, ये हमने कोर लगा दी। अब ये लिक्विड मेटल डाला, लिक्विड मेटल डाला तो यहाँ पर एक इफेक्ट क्रिएट होगा। इफेक्ट किसका क्रिएट होगा, बॉयंसी का इफेक्ट आपके पास यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, बॉयंसी का इफेक्ट क्रिएट हो जाएगा। बॉयंसी का इफेक्ट क्रिएट होने से आपके पास क्या आएगा, बॉयंसी का इफेक्ट जब आपके पास क्रिएट हुआ तो आपके पास यहाँ पर क्या आया, एक वेट आपके पास नीचे की तरफ लग रहा होगा, एक वेट सिलेंडर का वेट ऊपर की तरफ, कोर का वेट नीचे की तरफ, एक आपका बॉयंट फोर्स जो लग रहा होगा ऊपर की तरफ, बॉयंट फोर्स आपका ऊपर की तरफ, कोर का वेट आपके नीचे की तरफ, कोर का वेट आपका नीचे की तरफ। नीचे क्या लगेगा, नीचे आपके पास लगेगा, नीचे आपके पास यहां पर लगेगा weight of, weight of core, weight of core, ठीक, वेट ऑफ कोर। इधर क्या लगेगा, बॉयंट, बॉयंसी फोर्स, ठीक, बॉयंसी फोर्स, बॉयंसी फोर्स, ठीक। अब बॉयंसी फोर्स हमारा क्या होता है, वॉल्यूम, डेंसिटी और ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। तो क्या होगा बॉयंसी फोर्स तुम्हारा यहाँ से क्या आ जाएगा, बॉयंसी फोर्स अगर लिखना चाहूँ तो V वॉल्यूम, क्या लिखा यहाँ पर, वॉल्यूम, रो, रो क्या है, मेल्टिंग, मेल्टिंग मटेरियल जो है उसकी डेंसिटी, मेल्टिंग मटेरियल है उसकी डेंसिटी इनटू ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। ये तुम्हारा क्या हो गया, ये तुम्हारा हो गया, ये तुम्हारा क्या आएगा, बॉयंसी फोर्स। अब वेट क्या आएगा कोर का, कोर का वेट क्या होगा, कोर का वेट तुम्हें एम जी ले लो, M into G, M into G. अब तुम्हारे पास क्या होता है, मास जो किसके बराबर होता है, मास किसके बराबर होता है, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम होता है, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम होता है। मास क्या से होता है, रो डेंसिटी क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम होता है। जब यहाँ से मास की वैल्यू निकालोगे तो एम इंटू we. अब इस चीज़ को देखो इधर, इस चीज़ को देखो इधर, यहाँ से तुम लोग एम अपॉन we होता है तो यहाँ से तुम लोग इसको बड़ा सा लिख लेते हैं, एम, एम क्या हो जाएगा तुम्हारा, एम जो हो जाएगा रो इंटू we हो जाएगा, रो इंटू we हो जाएगा तो रो इंटू we को यहाँ पे लिख लेते हैं, रो इंटू we है तो रो, रो किसका है, कोर का, इंटू we, ठीक है, इंटू जी, ठीक, ये तुम्हारे पास आया। अब अगर इसका तुम्हें नेट फोर्स निकालना है, नेट फोर्स निकालना है, rho C density of core, rho M density of melting material, ठीक है। अब ये चीज़ याद रखना, नेट फोर्स निकालना है तो तुम्हें किस में से माइनस करना पड़ेगा, तुम्हें, तुम्हें, तुम्हें क्या करना पड़ेगा, जो तुम्हारा बॉयंसी फोर्स है उसमें से वेट, वेट को माइनस कर दो, तुम्हारा नेट बॉयंट फोर्स आ जाएगा। तो बस इसमें यह है, बस यही निकालना है, बस इसमें यही निकालना है। और ये इश्यूज अगर ये समझ गए तो तुम्हारा क्लियर हो जाएगा। नेट बॉयंट फोर्स तुम्हें ये निकालना है, ठीक है। इसमें तुम्हें क्या करना है, जो तुम्हारा बॉयंसी फोर्स है उसमें से तुम वेट ऑफ फ्लूइड को माइनस कर दो, buoyancy force, buoyancy force minus weight of fluid, ये हम लोग माइनस कर देते हैं, ये हम लोग माइनस कर देते हैं। बॉयंसी फोर्स हमारा क्या है, बॉयंसी फोर्स हमारे पास क्या आएगा, बॉयंसी फोर्स हमारे पास क्या आएगा, बॉयंसी फोर्स हमने हमारे पास क्या आया है, rho, rho M V into G, rho M V into G, rho M V into G, rho M V into G. Weight हमारे पास क्या था, V into rho C into G, ठीक है। यहाँ पर हमारा वी जी को हमने किया कॉमन, वी जी को हमने किया common, rho M minus rho C, rho M minus rho C. ये आपके पास क्या आया, net buoyant force F B जिसको हम लोग बोलते हैं, एफ बी जिसको हम लोग बोलते हैं। यहाँ से आपका नेट बॉयंट फोर्स आ गया है। इसको, इस पे एक क्वेश्चन आया है, न्यूमेरिकल आया है ई एस ई में, इस वाले फॉर्मूला पे, वो मैं आपको करा दूंगा, वो मैं आपको क्वेश्चन जब प्रैक्टिस करेंगे तब हम लोग करा देंगे। अब, अब सुनो, ये तो तुम्हारी इसका कैलकुलेशन हो गई, ये तो तुम्हारा एक इशू क्रिएट हुआ था कोर को रखने से, कोर को रखने से वो क्रिएट हो गया। अब इसको सपोर्ट कैसे करोगे, इसको सपोर्ट करने के लिए ही, इसको सपोर्ट करने के लिए ही हम लोग जिस का यूज़ करते हैं, इसको सपोर्ट करने के लिए जिस चीज़ का हम लोग यूज़ करते हैं वो हमारा क्या होता है, वो हमारा होता है कोर प्रिंट। कोर प्रिंट की हेल्प से इसको हम लोग सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। किसकी हेल्प से प्रोवाइड करते हैं, कोर प्रिंट जो होता है उससे हम लोग कोर को सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। ये लिख लेना, कोर प्रिंट क्या होता है, कोर प्रिंट हमारा सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए होता है। किसको किसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है? सपोर्ट प्रोवाइड हमें करता है, सपोर्ट प्रोवाइड हमें करता है, सपोर्ट प्रोवाइड हमें करता है तुम्हारा तुम्हारा किसको, कोर को प्रोवाइड करता है सपोर्ट। अब कोर प्रिंट की कुछ लिमिटेशन होगी कि कोर प्रिंट कितनी सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है, तो वो देखो, देखो ये जो है कोर प्रिंट जो तुम्हारा है, ये तुम्हारा अगर बॉयंट फोर्स, अगर बॉयंट फोर्स जो है कम है या ज़्यादा है, कम है या ज़्यादा है किससे, 3.5 एरिया ऑफ कोर के, एरिया ऑफ कोर के 3.5 एरिया ऑफ कोर से कम है या ज़्यादा है, इस पर डिपेंड करता है। यहाँ पर एसी क्या है तुम्हारा, एसी क्या है, area of, area of core है। एसी तुम्हारा क्या है, एरिया ऑफ कोर है। यहां से अगर तुम्हारी वैल्यू, अगर तुम्हारी वैल्यू इस वैल्यू से ज़्यादा हो गई, इस वैल्यू से ज़्यादा हो गई, बॉयंट फोर्स की वैल्यू इस वैल्यू से ज़्यादा हो गई, इस वैल्यू से ज़्यादा हो गई, तो तुम्हारा उसका कोई काम नहीं रह जाएगा, फिर तुम्हारा सपोर्ट का कोई काम नहीं रह जाएगा। अब इसको इस चीज़ से भी देख लो, ठीक है। सपोज तुम्हारा क्रॉस सेक्शनल एरिया तुम्हें दे दिया, एग्जाम्पल है ये, ठीक है। तुम्हें सपोज कोर का दे दिया है तुम्हें 100 centimetre square, area of core जो किसमें होगा ना, ये सेंटीमीटर में होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में होगा, ठीक है। सेंटीमीटर स्क्वायर तुम्हें 100 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका तुम्हें क्या दे दिया है, एरिया दे दिया है। तो यहां से तुम्हारा बॉयंट फोर्स कितना आ जाएगा, यहां से तुम्हारा बॉयंट फोर्स जो आ जाएगा ये आ जाएगा 3.5 इंटू सौ, ठीक है। तो यहां से जब इसे कैलकुलेट करोगे तो क्या आ जाएगा, 350 तुम्हारा आ जाएगा इसका बॉयंट फोर्स। अब ये 350 न्यूटन तक तो सपोर्ट दे सकता है, 350 न्यूटन तक तो सपोर्ट दे सकता है, ठीक है। देखो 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 देखो, अगर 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 350 न्यूटन तक सपोर्ट दे सकता है क्रॉस सेक्शनल एरिया, अगर सपोज तुम्हारा एरिया आ गया 400, 400 न्यूटन, अगर तुम्हारा एरिया 400 न्यूटन आ गया, ये इस एग्जाम्पल को बहुत ध्यान से समझना, इसी में क्लियर हो जाएंगे आधे से ज़्यादा डाउट। 400 न्यूटन आ गया तुम्हारा, सपोज 400 न्यूटन तुम्हारा कोई लोड है, ठीक है, बॉयंट फोर्स जो आ रहा है वो 400 न्यूटन का आ रहा है। अब इसको कैसे सपोर्ट करोगे, जो हमारा कोर प्रिंट है, कोर प्रिंट है वो हमारा 350 तक सपोर्ट कर सकता है, 350 तक सपोर्ट कर सकता है। अगर हमारा एरिया 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इस 400 को कैसे सपोर्ट करोगे, 400 को सपोर्ट कैसे करोगे, 400 को जो सपोर्ट करोगे तो 400 को 350 तो, तो तुम्हारा किससे हो गया, 350 किससे हो गया, ये तो हो गया बाय कोर प्रिंट, इसको तुमने कर लिया कोर प्रिंट से सपोर्ट, कोर प्रिंट से सपोर्ट हो गया तुम्हारा 350, कोर प्रिंट से तुम्हारा 350 सपोर्ट हो गया। अब कितना बचा यहां से, यहां से जो 50 न्यूटन बचा या 50 किलो बचा, ठीक है, 50 न्यूटन बचा, ये किससे सपोर्ट होगा, ये सपोर्ट होगा, इसके लिए लगाएंगे चैपलेट्स। क्या लगाएंगे, चैपलेट्स।
चैपलेट्स। इसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, इसी के लिए हम लोग यूज करते हैं चैपलेट्स को यूज करते हैं, चैपलेट्स को इसके लिए हम लोग यूज करते हैं। जो कोर प्रिंट से, कोर प्रिंट से ऊपर का जो सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं उसको हम, उसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, चैपलेट्स को यूज करते हैं। उसके लिए क्या यूज करते हैं, चैपलेट्स को यूज करते हैं। चैपलेट्स को क्यों यूज करते हैं, to provide a support, to provide a support. अब देखो, अब देखो, ठीक है, ये तुम्हारा कोर प्रिंट से सपोर्ट हो गया। अब तुम्हें बात आई चैपलेट लगाने की। कोर प्रिंट तक क्लियर है? डाउट हो कमेंट जरूर कर देना, क्योंकि chills padding core, core print और चैपलेट से क्वेश्चन जरूर आता है भाई। अगर थोड़ा सा भी डाउट हो तो क्वेश्चन कमेंट जरूर कर देना, ठीक है। ये तुम्हारा कोर हो गया, कोर से तुमने सपोर्ट दे दिया, ठीक है। कोर ने तुम्हारा हैंडल कर लिया, क्रॉस सेक्शनल एरिया तुम्हारा अगर 100 था तो 350 न्यूटन तक हैंडल कर लिया। अब क्या बचा, 350 न्यूटन का ज़्यादा का फोर्स तुम्हारे पास मिल रहा है, तुम्हें बॉयंसी फोर्स तुम्हें ज़्यादा मिल रहा है। बॉयंसी फोर्स ज़्यादा मिलेगा तो उस केस में तो देखो तुम क्या करोगे, उस केस में क्या करोगे, तुम लोग चैपलेट को यूज़ करोगे, चैपलेट को यूज़ करोगे। चैपलेट यूज़ कहाँ करोगे, चैपलेट वो यहीं पे यूज़ करोगे। अब बोलो सर चैपलेट यूज़ करेंगे तो हमारी कास्टिंग खराब हो जाएगी, चैपलेट यूज़ करोगे तो कास्टिंग खराब हो जाएगी। उसके लिए सुनो, जो चैपलेट होती हैं, ये चैपलेट जो हम लोग यूज़ करते हैं ये किसकी यूज़ करते हैं, same as, same as molten metal की यूज़ करते हैं, सेम एज मोल्टन मेटल की यूज़ करते हैं। ये हम लोग सेम एज मोल्टन मेटल की क्यों यूज़ करते हैं, ये हम लोग इसलिए यूज़ करते हैं कि हमारा, कि हमारा जो भी चैपलेट हो वो बाद में, वो बाद में डिसॉल्व हो जाए, वो हमारी बाद में डिसॉल्व हो जाए और हमें हमारी स्मूथ कास्टिंग प्रोसेस मिले, स्मूथ कास्टिंग प्रोसेस मिले, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक आपका चैपलेट हो गया। चैपलेट में लिख लेना चैपलेट किस लिए यूज होती है, for provide support, provide support to core, support to core. Core को सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, चैपलेट्स का यूज करते हैं और कोर प्रिंट का यूज करते हैं, ठीक है। अब, अब बात आती है क्लासिफिकेशन की, classification of casting, classification of, classification of casting.
कास्टिंग की क्लासिफिकेशन कैसे करोगे, कास्टिंग की क्लासिफिकेशन कैसे करोगे, ठीक है। इसमें तुम्हारे पास तुम्हारे पास तुम्हारे पास तीन टाइप की कास्टिंग होती है, तीन टाइप की कास्टिंग होती है, तीन टाइप की कास्टिंग होती है, ठीक है। ये समझ लो, प्रोसेस को हम लोग कल समझेंगे, कल सब प्रोसेस को समझेंगे और वेल्डिंग डिफेक्ट को भी समझेंगे। कल सारी प्रोसेस और वेल्डिंग डिफेक्ट को समझेंगे, कल सारी प्रोसेस और वेल्डिंग डिफेक्ट्स को समझे समझेंगे, ठीक है। देखो सबसे पहले हमारे पास होती है expandable, expandable, expandable moulding, expandable moulding, ठीक है। एक ये टाइप होता है। दूसरा टाइप होता है परमानेंट, परमानेंट माउल्डिंग, ठीक। ये आपका एक हो गया एक्सपेंडेबल, दूसरा हो गया परमानेंट, तीसरा आपका हो गया continuous casting, continuous casting, continuous casting. ये आपके पास तीन टाइप की कास्टिंग होती है। अब इसमें नाम देख लो कौन कौन सी कास्टिंग होती है। अब एक्सपेंडेबल की बात करते हैं तो एक्सपेंडेबल हमारे पास क्या होती है, एक्सपेंडेबल में हमारी होती है एक सैंड कास्टिंग, सैंड कास्टिंग, ठीक है। दूसरी हमारे पास क्या होती है, सैंड कास्टिंग होती है, सेल कास्टिंग होती है, सेल कास्टिंग, शेल कास्टिंग, ठीक। तीसरी हमारे पास क्या होती है, investment casting, investment casting, investment casting, ठीक। तीसरी हमारे पास होती है, चौथी हमारे पास होती है, चौथी हमारे पास क्या होती है, फुल का full moulding, full moulding, moulding, ठीक। पांचवी हमारे पास होती है CO2 moulding, CO2 moulding. जो हमारी मोल्डिंग होती है उसी को हम लोग कास्टिंग बोलते हैं, ठीक है। ये हमारे पास एक्सपेंडेबल, एक्सपेंडेबल, एक्सपेंडेबल मोल्डिंग हो गई। अब हमारे पास इसमें जो मोल्ड होता है ये हमारे पास क्या होता है, टेम्परेरी मोल्ड होता है, टेम्परेरी, टेम्परेरी मोल्ड होता है। बस ये याद रखना, टेम्परेरी मोल्ड होता है। अब परमानेंट कास्टिंग की बात करते हैं। परमानेंट कास्टिंग में हमारे पास, परमानेंट कास्टिंग में हमारे पास जो मोल्ड होता है ये परमानेंट होता है, परमानेंट मोल्ड हमें मिलता है, ठीक है। अब इस केस में हमारे पास क्या होता है, इस केस में देखो हमारे पास क्या होगा, इस केस में हमारे पास क्या मिलेगा, परमानेंट में हमारे पास कौन सी होती है, सबसे पहली आती है centrifugal, centrifugal casting, centrifugal casting. दूसरी हमारे पास होती है die casting, die casting, die casting आपकी, और सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग आपकी इसी की टाइप है, ड्राई कास्टिंग और सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग। तीसरी कौन सी होती है, तीसरी आपके पास होती है slush casting, slush, slush, स्लश कास्टिंग, ठीक है। ये आपका क्लासिफिकेशन है। क्लासिफिकेशन से आपका एक या दो क्वेश्चन आपका हर एग्जाम में पूछा जाता है और कंटिन्यूअस कास्टिंग तो आपकी कंटिन्यूअस कास्टिंग होती है। अब देखो, अब देखो, देखो पढ़ लेते हैं, अभी तो टाइम है, चलो पढ़ लेते हैं हम लोग अपनी एक्सपेंडेबल मॉल्डिंग से। एक्सपेंडेबल मॉल्डिंग को हम लोग स्टार्ट करते हैं, एक कास्टिंग को उठाते हैं और आपको उसको ख़त्म करते हैं। देखो देखो सबसे पहले,
ये वीडियो प्ले करना थोड़ा थोड़ा
सबसे पहले shell,
आगे बढ़ा लेना आगे बढ़ा लेना।
shell moulding, shell moulding. देखो शेल मोल्डिंग में जो हमारे पास होता है ना, हमारे पास पैटर्न कुछ हमारा कुछ इस तरीके से पैटर्न होता है। पैटर्न जो आपका होगा वो कुछ इस तरीके से पैटर्न होगा। सपोज किसी भी तरीके का मान लो इस तरीके का पैटर्न होगा, लेकिन इसी शेप में होगा। ये क्या होता है, ये हमारा होता है metallic pattern, metallic, metallic pattern, metallic pattern, ठीक है, मेटेलिक पैटर्न होता है, ठीक है।
बोलो साउंड
ये मेटेलिक पैटर्न हमारे पास होता है, ठीक, ये हमारे पास पैटर्न होता है। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसमें जो मॉल्डिंग मटेरियल होगा, moulding material, moulding material that means जो आपकी सैंड वगैरह होगी वो किस क्या क्या होगी, उसमें हम लोग क्या क्या यूज़ करते हैं। मॉल्डिंग मटेरियल हमारे पास क्या क्या होते हैं। सबसे पहले तो हमारी silica grains, silica grains, silica grains, silica grains हम लोग यूज़ करते हैं। इसमें कौन सी ग्रेन यूज़ करेंगे, फाइन ग्रेन यूज़ करेंगे। फाइन मतलब छोटे छोटे पार्टिकल होंगे सिलिका के, ठीक है, महीन महीन से। और क्या यूज़ करेंगे, और यूज़ करेंगे bind, resin, resin, resin. Resin आपका क्या काम करती है, एज अ बाइंडर का काम करती है, बाइंडर का काम करती है, बांधने के काम आती है। रेजिन में भी हम लोग, रेजिन में हमारे पास दो टाइप की रेजिन होती है, एक फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड होती है और एक यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड होती है। फिनॉल इसमें कौन सी यूज करते हैं, रेजिन जो यूज करोगे तो इसमें यूज करोगे phenol, phenol formaldehyde, formaldehyde, phenol formaldehyde. इसमें जो रेजिन यूज होगी फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन इसमें यूज होगी, ठीक है। अब, अब हम, अब हमारे पास क्या आता है, अब हमारे पास क्या आता है और हम लोग इसमें क्या यूज करते हैं, और हम लोग इसे मिलाने के लिए यूज करते हैं एल्कोहल, एल्कोहल, एल्कोहल। इसमें हम लोग एल्कोहल यूज करते हैं, एल्कोहल यूज करते हैं, एल्कोहल यूज करते हैं इसको मिलाने के लिए। अब हमारे पास ये इसका मॉल्डिंग मटेरियल होगा, जो हम लोग मॉल्डिंग सैंड हमारी तैयार होगी वो कुछ इस तरीके से तैयार होगी। अब इस डायग्राम से देखो, इस डायग्राम से देखो, ये पैटर्न है तुम्हारा, पैटर्न कुछ इस तरीके का था। सबसे पहले क्या किया, सबसे पहले तुमने एक पैटर्न, पैटर्न को कुछ इस तरीके से, ये सपोज तुम्हारा ये पैटर्न है, एक ही चीज़ बनाते हैं,
हटा के दोबारा
इसमें कुछ इस तरीके का पैटर्न है, ठीक है। अब इसको एक मोल्डिंग बॉक्स में हमने रखा है, ठीक है। इसमें तुम्हारी मोल्डिंग सैंड भरी हुई है। ये तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारी मोल्डिंग सैंड है, ये तुम्हारी मोल्डिंग सैंड है, मोल्डिंग सैंड जो भी तुम्हारा ये मोल्डिंग मटेरियल्स थे इनकी बनी हुई सारी सैंड है वो है। अब इसके बाद क्या करोगे, इसके बाद क्या करोगे, इसको पलट दो, इसको पलट दो, इस कास्टिंग को पलट दो, तो ये कुछ तुम्हारा इस तरीके से आ जाएगा, ये कुछ तुम्हारा इस तरीके से आ जाएगा, इस तरीके से आ जाएगा, इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके से आ जाएगा आपका कि इसको पलटा। और इसके इस इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से आपका क्या होगा, जो ये मटेरियल है वो कुछ इसकी सरफेस पर, इसकी सरफेस पे, इसकी सरफेस पे आपको चिपके हुए मिल जाएंगे, इसकी सरफेस पे आपको चिपके हुए मिल जाएंगे, बाइंडर की वजह से चिपके हुए आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, प्रोवाइड हो जाएंगे, प्रोवाइड हो जाएंगे। अब उससे पहले जो हमारा पैटर्न था ना, पैटर्न था, इसको किस टेम्परेचर तक हम लोग हीट करते हैं, इसको हम लोग किस टेम्परेचर तक हीट कर सकते हैं, ये जो हमारा पैटर्न है, ये पैटर्न है, इसको किस टेम्परेचर तक हीट कर सकते हैं, ढाई सौ से तीन सौ के बीच में, ढाई सौ से तीन सौ के बीच में हम लोग हीट कर सकते हैं। ये हमारा हमने उल्टा किया तो हमने इस पर जो हमारे मोल्डिंग मटेरियल्स हैं, मोल्डिंग मटेरियल्स की एक लेयर इस पर आ गई, इस पर हमारी मोल्डिंग मटेरियल्स की एक लेयर आ गई। अब हमने क्या किया, अब हमने क्या किया, अब हमने इसको फिर से, फिर से हमने कुछ इस तरीके से, फिर से हमने कुछ इस तरीके से हमने इसको हमने उल्टा कर दिया। इसको हमने फिर क्या किया, ये हमारा नीचे था, अब हमने फिर इसको उल्टा किया तो ये हमारा जो है ये कुछ इस तरीके से ऊपर चला गया, ऊपर चला गया। और हमने फिर क्या किया, फिर हमने इस, फिर इस जो भी सैंड मटेरियल है इसको हमने, ये हमारा जो पैटर्न है इसको हमने बाहर निकाल लिया, पैटर्न को हमने बाहर निकाल लिया, पैटर्न को बाहर निकाल लिया, सिर्फ पैटर्न, पैटर्न को बाहर निकाला, पैटर्न को हमने इतने पार्ट को, इस पार्ट को,
एंटर कर दो।
इस पार्ट को हमने, इस पार्ट को हमने बाहर निकाला। तो ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा कुछ शेप बन जाएगी इस तरीके की, इस तरीके की शेप हमें ये मिल जाएगी, इस तरीके की शेप हमें इस पे पैटर्न पे चिपकी हुई है, पैटर्न पे चिपकी हुई है। इसे हम लोग दोबारा हीट करेंगे, इसे करेंगे कब तक हीट, इसे करेंगे साढ़े तीन सौ डिग्री तक हम लोग लगभग हीट करेंगे। तो हमारा क्या हो जाएगा, ये जो देख रहे हो शेल देख रहे हो, जो लेयर बनी है, लेयर बनी है जो इस तरीके की लेयर जो तुम्हारी इस तरीके की बनी है, इस तरीके की ये लेयर जो आई है, ये लेयर आई है, ये लेयर अलग हो जाएगी पैटर्न से, ये लेयर पैटर्न से अलग हो जाएगी। तो इसको हम लोग दूसरे मोल्ड में रखेंगे, फिर एक ऐसी लेयर बनाएंगे, फिर उसको दूसरे मोल्ड में रखेंगे और हम लोग कास्टिंग अपनी कर देंगे, कास्टिंग अपनी कर देंगे, ठीक है।
इसमें मोल्डिंग मटेरियल हो गया। अब इसकी बात कर लेते हैं एप्लीकेशन की, ये कहाँ कहाँ हमारी यूज होती है, कहाँ कहाँ हमारी यूज होती है, कहाँ कहाँ यूज होती है, ठीक है। देखो अब सिलेंडर हेड जो होते हैं, सिलेंडर हेड होते हैं वो आईसी इंजन के सिलेंडर हेड वो इसी कास्टिंग के वजह से बना, इसी कास्टिंग की हेल्प से बनाए जाते हैं। एप्लीकेशन क्या क्या है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन आपके आते हैं। क्या, cylinder head, cylinder head of air cooled, air cooled IC engine, IC engine के सिलेंडर हेड बनाने में यूज करते हैं, आईसी इंजन के सिलेंडर हेड बनाने में यूज करते हैं, ठीक है। गियर बनाने में यूज करते हैं, कहाँ यूज करते हैं, गियर हाउसिंग बनाने में यूज करते हैं, गियर की हाउसिंग बनाने में हम लोग इस कास्टिंग की यूज करते हैं, ठीक है। और क्या बनाने में यूज करते हैं, रॉकर आर्म बनाने में यूज करते हैं, रॉकर, रॉकर आर्म बनाने में यूज करते हैं, रॉकर आर्म बनाने में यूज करते हैं। इसका यूज आपका लॉन स्प्रिंकलर बनाने में भी होता है, वो भी एक तरीके से रॉकर आर्म ही हो गया, एक मैकेनिज्म हो गया। देखिए लॉन स्प्रिंकलर जो आपका घूमता है इसी कास्टिंग की हेल्प से हम लोग बनाते हैं, ठीक है। ये आपके इसके एप्लीकेशन होगा। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट कास्टिंग प्रोसेस पे। नेक्स्ट, नेक्स्ट कास्टिंग है हमारी investment, investment, investment casting, investment casting. इसको हम लोग प्रिसीजन कास्टिंग या एक्यूरेट कास्टिंग के नाम से भी जानते हैं, प्रिसीजन कास्टिंग और एक्यूरेट कास्टिंग। इसमें हमारे पास क्या होता है, सबसे पहले हम लेते हैं वैक्स का कोई एक पैटर्न, वैक्स का ये हमने पैटर्न लिया, वैक्स का एक पैटर्न लिया, वैक्स का एक पैटर्न लिया और हमने, और हमने क्या तैयार किया, वैक्स का ये पैटर्न है, ये हमारा क्या है, ये हमारा वैक्स का पैटर्न है, वैक्स पैटर्न है, ठीक है, वैक्स पैटर्न है। अब हमने क्या तैयार किया, एक हमने तैयार की स्लरी, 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 ये हमने क्या तैयार की, स्लरी,
जैसे आप लाइक करते हो ना, जैसे आप लाइक करते हो, सेम वही है।
स्लरी, स्लरी हमने इसकी तैयार की। स्लरी हमें किसकी मिलेगी, स्लरी हमने किसकी तैयार करी, स्लरी हमने तैयार करी, स्लरी हमने तैयार करी। स्लरी के लिए हमारा कौन कौन सा मटेरियल इसमें यूज होंगे, हमारे यूज होंगे सिलिका, ठीक है, एथाइल सिलिकेट, सिलिकेट और वाटर, ये आपका यूज होगा। Ethyl silicate, silica, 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 आ, क्या कहते हैं, फाइन ग्रेन सिलिका या फिर सिलिका फ्लोर, सिलिका फ्लोर और एथाइल सिलिकेट। अब इसमें क्या करते हैं, वैक्स पैटर्न को इस स्लरी में हम लोग डिप कराते हैं। स्लरी में जब हम लोग डिप कराते हैं तो उससे हमारे पास क्या मिलता है, उससे हमारे पास क्या होता है, स्लरी में हमने डिप कराया, ये हमारा पैटर्न कुछ अब इस तरीके से हो जाएगा। स्लरी में डिप कराएंगे, निकालेंगे, डिप कराएंगे, निकालेंगे, तो इस पर हमारी जो इसकी लेयर है ये पूरी कुछ इस तरीके से जमा हो जाएगी, इस तरीके से जमा हो जाएगी। ये हमारी स्लरी बन जाएगी। अब ये जो प्रोसेस बार बार हम लोग स्लरी में डाल रहे हैं, निकाल रहे हैं अपने पैटर्न को, बार बार डाल रहे हैं, निकाल रहे हैं, ये हमारा कौन सा प्रोसेस होता है, इसको बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं स्क्वेंचिंग, इसको स्क्वैनिंग प्रोसेस, स्क्वैनिंग प्रोसेस बोलते हैं, स्क्वैनिंग प्रोसेस बोलते हैं, स्क्वैनिंग प्रोसेस बोलते हैं, स्क्वैनिंग प्रोसेस बोलते हैं। ये जो हम लोग अपने वैक्स मटेरियल को बार बार स्लरी में डालेंगे निकालेंगे, स्लरी में डालेंगे निकालेंगे, इस मटेरियल को क्या बोलते हैं, स्क्वैनिंग प्रोसेस बोलते हैं। अब ये आपका वैक्स पैटर्न अंदर है, अभी वैक्स पैटर्न अंदर है, ऊपर आपका ये स्लरी की कोटिंग है। अब क्या करेंगे, इसको मेल्ट करेंगे, इसको हम लोग मेल्ट करेंगे तो वैक्स हमारा बाहर आ जाएगा। वैक्स हमारा क्या हो जाएगा, वैक्स हमारा क्या हो जाएगा, देखो देखो यहां से देखो, इसमें क्या होगा, इसमें आपका जो वैक्स है ये आपका बाहर आ जाएगा, वैक्स पिघल जाएगा, तो ये कुछ कोटिंग हमें इस तरीके से मिल जाएगी, इस तरीके से ये हमें स्लरी की कोटिंग मिल जाएगी। ये अब आपका, ये आपका स्लरी की कोटिंग रह गई और अंदर कुछ नहीं रहेगा। अब इसके अंदर हम लोग अपना मोल्टन मेटल पोर कराएंगे। मोल्टन मेटल पोर कराने से हमें क्या मिलेगा, मोल्टन मेटल पोर कराने से हमें क्या मिलेगा, तो हम लोग मोल्टन मेटल पोर करा देंगे तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा कि हमारी कास्टिंग प्रोसेस हो जाएगी। बाद में हम लोग इस स्लरी को निकाल देंगे, स्लरी को तोड़ देंगे, हमें मिल जाएगी। अब बात आती है इसके एप्लीकेशन की। एप्लीकेशन की बात आती है तो एप्लीकेशन देख लो कहाँ कहाँ है। इसके एप्लीकेशन जहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी चाहिए हो, जहाँ पर तुम्हें हाई एक्यूरेसी वाली काम करने हो, वहाँ पर इस कास्टिंग का तुम लोग यूज़ करोगे, जहाँ पर हाई एक्यूरेसी। अब इसके एप्लीकेशन लिख लो, एप्लीकेशन, एप्लीकेशन, ठीक है। एप्लीकेशन कहाँ कहाँ है, एप्लीकेशन तुम्हारे हैं जहाँ पर तुम्हें हाई कास्टिंग, हाई प्रिसीजन की ज़रूरत हो। हाई प्रिसीजन की ज़रूरत जो तुम्हारी ज्वेलरी वगैरह बनती है, गोल्ड, गोल्ड की ज्वेलरी वगैरह बनती है, वो इसी कास्टिंग के थ्रू बनाते हैं, ज्वेलरी, ठीक है। गोल्ड की ज्वेलरी आपकी इसी कास्टिंग के थ्रू बनती है। आपके जितने भी सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट हैं, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट वो भी आपके इसी प्रोसेस के थ्रू बनाए जाते हैं। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट इसी प्रोसेस के थ्रू बनाए जाते हैं। और क्या बनाया जाता है आपके गैस टरबाइन के जो ब्लेड होते हैं, गैस टरबाइन के, गैस टरबाइन ब्लेड्स जो होते हैं वो आपके गैस टरबाइन ब्लेड्स जो होते हैं, गैस टरबाइन ब्लेड्स जो होते हैं वो इसी कास्टिंग के थ्रू बनाए जाते हैं, ठीक है। इसको हम लोग एक्सपेंडेबल कास्टिंग भी बोलते हैं। एक्सपेंडेबल कास्टिंग क्यों बोलते हैं, बैक्स हमारा निकल जाता है बाहर, बैक्स हमारा मेल्ट हो जाता है, बैक्स हमारा निकल जाता है, माउल्ड बनता है, माउल्ड को, माउल्ड हम लोग पैटर्न अपना पोर कराते हैं और क्या करते हैं, बाद में माउल्ड को तोड़ लेते हैं। माउल्ड में जो ऊपर सिलिका वगैरह का जो वो लगा होता है, लेयर लगी होती है, उसको निकाल देते हैं, उसको हम लोग निकाल देते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर हम लोगों के ये इसके एप्लीकेशन हो गए, एप्लीकेशन हो गए। तो
पूछेंगे मैम कंफर्म करते हो
ठीक है। इसकी लिमिटेशन भी है, इसकी एक लिमिटेशन है, जो हमारी इन्वेस्टमेंट कास्टिंग होती है इसकी एक लिमिटेशन होती है, ये ज़्यादा हैवी लोड के लिए नहीं होती, ये स्मॉल ऑब्जेक्ट के लिए होती है, स्मॉल
यहाँ देखो राइट क्लिक कर न्यू टैब।
ऑब्जेक्ट के लिए होती है, ठीक है। ये मैक्सिमम है पाँच किलो से दस किलो तक की कास्टिंग कर सकती है, टेन के जी, पाँच के जी से दस के जी तक की कास्टिंग जो होगी वो हमारी इन्वेस्टमेंट कास्टिंग के थ्रू हो जाएगी। ये हमारा आज तक का, यहाँ तक का टॉपिक था। अब जो हम लोग कल पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे कास्टिंग प्रोसेस जो बची हुई हैं, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद अपना जल्दी से कास्टिंग डिफेक्ट पढ़ेंगे और कल हमारी कास्टिंग खत्म हो जाएगी। परसों कास्टिंग के क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद हम लोग अब क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट करेंगे। और ये आपको वीडियो रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगी ड्यू टू टेक्निकल इश्यूज, ठीक है। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा कि क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। बाकी आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी आई होप। अब बात आती है आपकी कि बाकी जो सब्जेक्ट बचे हैं प्रोडक्शन के वो कैसे कंप्लीट होंगे। तो कोशिश तो ये है कि आप क्या देखिए, कल क्या है आपका, कल आपकी है चार तारीख, चार और पाँच, चार और पाँच तक आपकी कास्टिंग चलेगी चलेगी पाँच तक तो आपकी कास्टिंग के क्वेश्चन होंगे ही होंगे। पाँच के बाद हम लोग देखते हैं छः और सात में मेटल कटिंग को कर लेते हैं। उसके अगले हफ्ते में जितने दिन भी हमारे पास हैं उतने दिन में हम लोग क्या कर सकते हैं, उतने दिन में हम क्या कर सकते हैं, हम, हम अपना पढ़ सकते हैं मेटल कास्ट, उसमें अगले दिन में हम लोग क्या क्या पढ़ सकते हैं, अगले दिन में हम जो अपना पढ़ सकते हैं उसमें मेटल फॉर्मिंग हम लोग कर लेंगे, ठीक है, मेटल फॉर्मिंग कर लेंगे, अनकन्वेंशनल मशीनिंग कर लेंगे। अनकन्वेंशनल मशीनिंग के बाद, अनकन्वेंशनल मशीनिंग के बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उसमें अनकन्वेंशनल मशीनिंग में और उसके बाद मेट्रोलॉजी कंप्लीट कर लेंगे। ये हम लोग कंप्लीट करके हमारा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद दीपावली के बाद हम लोग नया सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। तो थैंक यू क्लास। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके बताइएगा, कमेंट करके बताइएगा। थैंक यू क्लास, मिलते हैं कल सुबह सात बजे।